On. Hello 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 good evening good evening good evening कैसे हो मेरे यकीनियंस? अच्छा गुड आफ्टरनून। हाँ यार मॉर्निंग आज पहली बार बहुत दिनों बाद हम लोग शायद मॉर्निंग से आफ्टरनून पे आए हैं, आफ्टरनून से इवनिंग पे आए हैं। हाँ लेकिन आज का सेशन भाई बहुत शानदार होने वाला है, ठीक है। हाँ सर, चार बजे किसने बोला मुझे कि सर गुड आफ्टरनून होता है। ओके गुड आफ्टरनून जिन लोगों का आफ्टरनून हुआ है, जिन लोगों की इवनिंग हुई है इवनिंग, हम आफ्टरनून से इवनिंग में जाने की कोशिश करेंगे। जैसे एक क्लास में हम मॉर्निंग से आफ्टरनून में आते, वैसे ही इस क्लास में आफ्टरनून से इवनिंग की तरफ जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो भैया सिलेक्शन कैसे होगा, एक, एक सिंपल सा क्वेश्चन करते हाँ। चलो भाई यकीनियंस बताओ, सिलेक्शन कैसे होगा, सिलेक्शन कैसे होगा, सिलेक्शन, आवाज ठीक है भाई। एक सिंपल सा, एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं तुम लोगों से, सिलेक्शन कैसा होगा, कैसे होगा सिलेक्शन भाई बता। चल आज एक ऐसे ही बस आफ्टरनून में आए, बता दे भाई। ये इस टाइम पे एक बच्चा बोल रहा है नींद आ रही है। बेटा अगर इस टाइम पे नींद आ रही है ना, समझ कि तेरे सपने दो से पांच, ये दो टू पीएम, ये जो टू पीएम का टाइम है ना भाई, दो बजे से लेकर टू पीएम टू फाइव ट्वेंटी इस पीएम पर अगर आपको नींद आ रही है, जिंदगी के सबसे गोल्डन डेज है, सबसे गोल्डन डेज है, ठीक है, सबसे गोल्डन टाइम है ये, सबसे बेस्ट टाइम है। दो बजे से लेके साढ़े पांच, अगर हर एक नीट एस्पिरेंट सीरियसली प्रिपेयर कर रहा है, दो बजे से लेके पांच, साढ़े पांच, पांच बीस तक अगर आपको नींद आ रही है ना बेटा, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं होता है ना अंदर की आग बुझ रही है, या कहीं ना कहीं मोटिवेशन कम हो रहा है, डिसिप्लिन नहीं है। दो से पांच बीस तो भैया तुम्हारा सोने का टाइम, टाइम थोड़ी ना है, ये टाइम तुम्हारी जिंदगी का सबसे बेहतरीन टाइम होना चाहिए। रीजन बेटा ऐसा नहीं सिर्फ नीट के एग्जाम में, नीट के एग्जाम के बाद भी जब कॉलेज में भी जाओगे तो बहुत सारे एग्जाम होंगे, बहुत सारी चीजें होंगी भाई, ठीक है। एक तो ये टाइम भैया, ये टाइम अपना बेस्ट टाइम बनाने की कोशिश करना। कभी भी जो लोग बैच को फॉलो करते हैं भैया ठीक है, पांच मिनट दस मिनट दिमाग को रेस्ट दे दिया वो अलग कहानी है, लेकिन दो बजे से लेके पांच बीस तक का टाइम एकदम सही रखना कभी भी। मुझे नहीं पता वो बच्चा कितना सीरियसली, लेकिन जिसको भी इस टाइम पे अगर नींद आती हो, इस किस फेज में नींद आती हो, समझ जाओ भैया कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत मार्क्स फ्लक्चुएट कर जाएगा, ठीक है। हाँ मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा था, सिलेक्शन कैसे होगा, बस ऐसे ही पूछ रहा था, मैंने दिमाग में आया कि भाई पूछते सिलेक्शन कैसे होगा।
एक सिंपल सा क्वेश्चन है, सिलेक्शन कैसे होगा? एक दो बच्चे ने बहुत बढ़िया बोला है, एक दो बच्चों ने बहुत बढ़िया है। सीधा सर आपको स्टडी करनी है, पहला चीज तो स्टडी करनी है। स्टडी में भी एक लेक्चर्स देखने की बात आती है। सर लेक्चर्स देखने से सिलेक्शन हो जाएगा? नहीं, लेक्चर देखना is just one by fourth portion. Lecture देखने से भाई अपना सिलेक्शन ना होने वाला। लेक्चर देखने से यह हो जाएगा कि आपको पता चल जाएगा कि हाँ भैया चैप्टर ऐसा होता है। कुछ चीजें थोड़ा ध्यान से सुन लो। लेक्चर देखने से आपका सर ये हो सकता है कि आपको पता चल जाए, लेकिन हाँ लेक्चर देखने के बाद आप जब तक सेल्फ स्टडी नहीं करने वाले हो सिलेक्शन नहीं होगा भाई। सर लेक्चर देखो, उसके बाद उसके ऊपर स्टडी करो, जो भी क्वेश्चन प्रैक्टिस है, जो भी थ्योरी रिवाइज करनी ये करो। Plus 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 sir क्या करना है, टेस्ट देना है, टेस्ट देना है सर। उसके बाद सर जो भी मिस्टेक्स हैं अपनी मिस्टेक्स एनालाइज करके मिस्टेक्स एनालाइज करनी होती हैं और उसको फिर से नेक्स्ट करना, मतलब रिपीट नहीं करना है। सिंपल सा मिस्टेक रिपीट नहीं करना है, रिपीट नहीं करना है, सेम मिस्टेक, ये आपका सेम मिस्टेक, सेम मिस्टेक्स को रिपीट नहीं करना है। कुछ बेसिक पोर्शंस हैं मेरी तरफ से, बस ऐसे ही मैं इस दिन में सोच रहा था कि हाँ कोई बच्चा अगर सिर्फ लेक्चर अटेंड कर ले, भाई लेक्चर अटेंड कर लेगा बहुत अच्छी बात है, लेकिन लेक्चर अटेंड करने से ये करना पड़ेगा, यहां से बाद यहां पे आना पड़ेगा, टेस्ट देना पड़ेगा, और टेस्ट देने के बाद, टेस्ट देने के बाद मिस्टेक्स की एनालिसिस कर ले भाई, मिस्टेक्स एनालिसिस हो गई, और सबसे इंपॉर्टेंट रिवीजन करते रहिए। रिवीजन की फ्रीक्वेंसी जो होनी चाहिए, रिवीजन की फ्रीक्वेंसी जो होनी चाहिए अपने पास मेंटेन रखिए, रिवीजन फ्रीक्वेंसी मेंटेन रखिए। ये चार पॉइंट्स और ये चारी चारों चीजें क्या करनी है, कंसिस्टेंटली करनी है भाई। सिलेक्शन अगर चाहिए, सीधी सी बात है, सिलेक्शन कैसे होगा, तो भैया आपको पहले लेक्चर्स देखने, फिर अपनी सेल्फ स्टडी करनी है, फिर टेस्ट देना है, टेस्ट देने के बाद मिस्टेक्स एनालाइज करनी है और अपने आप से कसम खानी है कि भैया रिपीट नहीं करना है same mistake. And last one, revision की फ्रीक्वेंसी बढ़ाते रहिए, मेंटेन करते रहिए। ये सारे सारे काम, ये सारे काम आपको क्या करने हैं, कंसिस्टेंटली करते रहना है। हो गया बस। बस भाई तुम्हारी लाइफ का एक तो ये टाइम सबसे बेस्ट टाइम है, दूसरा ये चार पांच पॉइंट्स को लगातार मेंटेन करते रहो भैया, सिलेक्शन तुम्हारे पीछे पीछे आएगा। वो एक डायलॉग है ना कि तुम मेहनत तो करो, ये चार चीजें बस करते रहो, सिलेक्शन तुम्हारे पीछे पीछे आएगा भाई, सिलेक्शन तुम्हारे पीछे पीछे आएगा। एक बोल रहा है हाँ रिवीजन का टाइम भाई थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर सकते हो, जैसे बॉब यार रिवीजन के लिए समरी लेक्चर दे तो रहे भाई, समरी लेक्चर एक घंटे में रिवीजन करवा रहे, एक घंटे में रिवीजन करवा रहे, एक घंटे में रिवीजन करवा रहे, उससे ज्यादा क्या चाहिए भाई, उससे ज्यादा क्या चाहिए। एक घंटे में रिवीजन हो रहा है तुम्हारा, एक घंटे में रिवीजन हो जा रहा है, समरी लेक्चर्स आ रहे, अभी और भी चीजें आएंगी, एक एक चीज आती रहेगी, करते रहो। सेल्फ स्टडी करने का टाइम नहीं मिलता है, टाइम निकालना पड़ता है सबके लिए। टाइम ऐसा नहीं किसी के लिए 24 घंटे के बदले 28 घंटे मिल रहे हैं, टॉपर को भी 24 घंटे ही मिलते हैं, उसमें से टाइम निकाला जाता है, ठीक है। तो चलो भैया, पता चल गया है कि सिलेक्शन में ये चीजें करनी है, लेकिन आज अपने पास क्वेश्चन प्रैक्टिस या बोल सकते हैं कि टेस्ट का एक टॉपिक है, और वो है सर हमने जितने भी चैप्टर्स किए हैं, जितने भी चैप्टर्स अभी तक किए हैं, जितने भी चैप्टर्स किए हैं, आज हम सारे चैप्टर्स का सर, सारे चैप्टर्स का आज हम करने वाले हैं महाकेवीडी। आज हम करने वाले हैं महाकेवीडी। तो भैया तैयार हो? चलो कितने लोग तैयार हो? यस और नो बताना भाई। कितने लोग क्वेश्चन करने के लिए तैयार हो चुके हो? कितने लोग क्वेश्चन करने के लिए तैयार हो चुके हो भाई बता दो। हाँ, यप, एक लिख रहा यप, या। कितने लोग क्वेश्चन करने के लिए तैयार हो भाई? जल्दी। तो भैया आज आप जीतेंगे कॉन्फिडेंस, आज आप जीतेंगे, होता ना डिसिप्लिन की पावर, आपको पता चलेगा कि हाँ सर लगातार अगर आप पढ़ रहे हैं। सोचो मैंने एक क्लास पूरी कुर्बान कर रहा हूं सिर्फ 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 क्वेश्चन प्रैक्टिस के ऊपर। कोई मेरे से पूछ रहा, मैंने कहा नहीं भाई क्वेश्चन प्रैक्टिस तो करवाऊंगा ही करवाऊंगा। चलो तो बढ़िया, बहुत सारे लोगों का प्यार आ चुका है, तो शुरू करते हैं आज का सबसे पहला और सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन से शुरू करते हैं। एकदम गर्दा उड़ा देंगे भैया, गर्दा उड़ा देंगे आज। चलो क्वेश्चन शुरू करते हैं। सबसे पहला सबसे प्यारा सा क्वेश्चन, सब लोग टाइम लगा के सही से प्रैक्टिस करना, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस की आने की सर, इस तरह के क्वेश्चंस के आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है। तो चलो भैया देखते हैं पहला क्वेश्चन आज के केबीडी का क्या है, और वो है अपने पास पहला क्वेश्चन मैच the column. पहला क्वेश्चन मैच the column, और आप सबके लिए, आप सबके लिए इस क्वेश्चन का टाइम मैं एग्जाम हॉल में अगर बैठाता हूं आपको, एग्जाम हॉल में बैठते हो आप, तो आपको इसके लिए सिर्फ और सिर्फ मिलेंगे 60 सेकंड्स, वो भी बहुत ज्यादा बता रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ मिलेंगे आपको 60 सेकंड्स, सिर्फ और सिर्फ मिलेंगे 60 सेकंड्स। तो भैया शुरू हो जाइए इस क्वेश्चन के लिए। मैच the column, पहला क्वेश्चन मैच the column से क्या होगा, क्या होगा? कोई बैकलॉग नहीं है, बहुत अच्छी बात है बेटा। हम्म, ठीक है, मैं थोड़ा सा ऑप्शंस ऊपर कर देता हूं, ओके। चलो 60 सेकंड आपके पास है, मैं कुछ नहीं बोलने वाला, कोई डिस्टर्बेंस नहीं।
आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चूज करना है, आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर चूज करना है, याद रखिएगा। जरूरी नहीं जैसे सी का ऑप्शन नहीं दिया है तो जबरदस्ती मत कर दीजिए कि नहीं नहीं सर सी का ऑप्शन तो टिक करूँगा ही करूँगा। चलो तो अब सब लोगों का टाइम I hope सबका हो चुका होगा, सबका टाइम हो चुका है, फटाफट देखते हैं, फटाफट चीजों को देखते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या था, इस तरह के क्वेश्चन में सबसे पहला काम क्या था, जो लोग भी जितने नहीं टाइम में किया हो, देखो सबसे पहला काम, यहाँ सी के ऑप्शंस गायब हैं, यहाँ सी के ऑप्शन तीन तीन दिए हुए। एक काम करते हैं, पहले सी को ही चेक कर लेते हैं। सी का ऑप्शन देखोगे, सी के ऑप्शन में क्या दिख रहा है सर, इसका इतना litre, sir number of moles निकालने जाओगे, अगर आप नंबर ऑफ मोल्स निकालोगे तो सबसे पहले तो सी वाला ही ऑप्शन से दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, 0.224 लीटर डिवाइड बाई 22.4 लीटर आप सॉल्व करोगे, इसका आंसर 3 तो नहीं होगा, मतलब सी का आंसर 3 नहीं होगा। बी और डी एग्जाम हॉल में हटा दो, बी और डी कभी हो ही नहीं सकता। सी से ही डिसाइड कर लिया कि नंबर ऑफ मोल्स सर आपके कितने आ गए, 0.01, तो भैया सी वाला ऑप्शन 3 नहीं होगा एग्जाम हॉल में, विद इन सेकेंड हटा दीजिएगा इसको। अब सी ऑप्शन हट गया, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। एक काम करते हैं, ए को पकड़ लो, देखो पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं करना है, ध्यान रखना है ए को। सर आपको कोई बोले सर सारे ऑप्शन, पाँचों क्वेश्चन थोड़ा ना अटेम्प्ट करने भाई, सी को क्या करना है सर, मैंने सी को देखा, सी से मेरा दो ऑप्शन एलिमिनेट, एग्जाम हॉल में क्या करूँगा, ए और ए को मैच कर लूँगा, अगर ए का ऑप्शन सही आ गया तो मेरा आंसर सही आ जाएगा। ए का ऑप्शन आप सबको दिख रहा है कि इसके अंदर कितने मोल्स होंगे सर, 46 अपॉन 23 कितने मोल्स होंगे, 2 मोल्स होंगे। और 2 मोल्स का ऑप्शन क्या है सर, 2 मोल्स का ऑप्शन क्या है, 2 मोल्स का ये है। अच्छा किसने बोला सर नहीं सर एक बार एक काम करते हैं 4 को भी चेक कर लेते सर, 2 मोल्स में इतने एटम्स होते हैं क्या, इतने एटम्स होते हैं क्या, नहीं, तो इसका मतलब सी ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाएगा। आंसर क्या आएगा, ए। एग्जाम हॉल में आंसर क्या आएगा, ए आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, ए। और मेरे पास देखो तो मैं आंसर टिक करता हूं ए। देखते हैं भाई मोल को, अरे क्या बात है यार, क्या बात है, क्या बात है। एग्जाम हॉल में बस टाइम सही बताना, चलो अपना अपना टाइम बता दो। एलिमिनेशन से करना, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना बेटा, क्यों? क्योंकि उसके पीछे का रीजन है। ऐसा नहीं पाँचों का आंसर निकाल के फिर मैच करने जा रहे हैं। आप ए निकाल देते तो भी आपका आंसर मैच कर जाता, आप ए निकाल देते तो भी आपका आंसर मैच कर जाता, ए से ये वाला भी ऑप्शन एलिमिनेट कर जाता, ये से ये वाला भी ऑप्शन एलिमिनेट कर जाता, सिर्फ एक ऑप्शन एलिमिनेट होता, आपका आंसर आ जाता। तो भैया देख लो, एग्जाम हॉल में स्मार्टनेस के साथ काम करोगे। 85% जनता आज सही थी यार, अल्टीमेट, क्या शुरुआत करी है सबने, क्या शुरुआत करी है सबने। ये मोल कॉन्सेप्ट का पहला क्वेश्चन, क्या शुरुआत हुआ है मैच the column का। अच्छा वेरी गुड, पाँच सेकंड दो सेकंड सोचो, स्पीड देखो, क्या बात है। एलिमिनेशन से ही करना है भाई, इसको पूरा थोड़ा ना करना है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं और उसको देखते हैं कितनी तेजी से हम कर पाते, कितनी तेजी से हम कर पाते। अरे सरसन रीजन दिया है, ना ना बहुत मुश्किल होता है सरसन रीजन, सर सरसन रीजन बहुत मुश्किल होता है। चलो भैया हमने पोल दबा दिया है, एसर्सन रीजन का क्वेश्चन है, एसर्सन रीजन का क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी बता सकते हैं क्या आप लोग? एसर्सन रीजन का क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी बता सकते हैं क्या आप सब लोग? क्या होगा इसका आंसर? बेटा बहुत ही इजीएस्ट पोर्शंस चल रहे हैं, मोल कॉन्सेप्ट नहीं, ये सॉल्यूशन का है, जो भी है मोल कॉन्सेप्ट सॉल्यूशन। मैं साइड हो गया हूँ भाई, तुम देख लो क्या आंसर आएगा, क्या होगा। कुछ लोगों के आंसर सही आने शुरू हो गए। ये देख लो अपने पास, ये देख लो, जिन लोगों को लगता है भैया अभी स्टार्टिंग हुई है, थोड़ा सा देखो तो सही। ये वाला पोर्शन क्या दिया गया है कि मोलालिटी का फॉर्मूला याद करोगे, W2 upon molar mass two into thousand upon क्या होता था W1। Molality का फॉर्मूला ये होता था। मोलालिटी चेंज नहीं करती है टेम्परेचर के साथ, क्यों? Because इसमें सब के सब मास के साथ रिलेटेड हैं। टेम्परेचर से क्या चीज चेंज होती थी? वॉल्यूम चेंज होता था। तो भैया एक बात बताओ, सेकंड स्टेटमेंट तो ऐसे ही गलत है, ये स्टेटमेंट सही है तो सेकंड स्टेटमेंट तो ऐसे ही गलत हो गया, मुझे कुछ सोचना ही नहीं है बेटा। इस क्वेश्चन में जो शुरुआत के दो, अभी दूसरा क्वेश्चन चल रहा है ना, ये जो दो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके स्पीड वाले हैं कि भैया एग्जाम हॉल में पचास क्वेश्चन, कोई बोल रहा है सर सर शुरू से ही डिफिकल्ट दे दो, भाई डिफिकल्ट देने की दिक्कत नहीं, एग्जाम की साइकोलॉजी बता रहा हूँ। एग्जाम में दो तीन चार क्वेश्चन डिफिकल्ट होते हैं, बाकी सब कुछ इजी होते हैं, बस ट्विस्ट किए जाते हैं। तो आपको भी यही काम करना है। आप इजी क्वेश्चन में कुछ लोग बी ऑप्शन बता रहे थे, भैया ध्यान से सुन लेना, मास को टेम्परेचर से कोई लेना देना नहीं, आंसर क्या हो जाएगा मेरा सी। और अब देखो C is the correct option, क्या आ जाएगा? ये क्या हुआ, ऐसा आंसर दे दिया, ऐसा आंसर दे दिया, पोल ही गायब हो गया, ऐसा आंसर दे दिया, पोल ही गायब हो गया। चलो कोई बात नहीं, देख रहे हो पोल भी डर रहा है आज, पोल भी डर रहा है आज, क्या दिक्कत आ रही है, कोई बात नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अरे सर क्या कर रहे हो, मोल कॉन्सेप्ट के बाद सर सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के बाद थर्मोडायनेमिक्स, हे भगवान कैसे बचेंगे, एसर्शन रीजन, सर क्या होगा, क्या होगा, एंट्रोपी डिक्रीज करती है, एंट्रोपी डिक्रीज करती है अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं, एंट्रोपी डिक्रीज करती है व्हेन द टेम्परेचर ऑफ, निकालो सिस्टम, हाँ सिस्टम हैंग हो गया भाई, इतना ज्यादा पोलिंग हो गई, सिस्टम एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहा। जल्दी एक बोल रहा है सर यकीन 4.2 में पढ़ा हुआ, अरे क्या बात कर रहे हो, अभी 4.2 का वेट कर रहे हो क्या बेटा, प्लीज भाई 4.0 में, 2.0 में है, 2.0 में ही करते हैं पहले सिलेबस, ठीक है, 2.0 के हिसाब से चलना अपने को, 4.0 आए में टाइम लगेगा अभी। इंट्रोपी डिक्रीज करती है टेम्परेचर बढ़ाने से, क्या बात कर रहा है यार, सॉलिड का भी होगा तो क्या फर्क पड़ेगा भाई। अरे इंट्रोपी क्या करते हैं, पहला स्टेटमेंट ही गलत है, और जैसे ही पहला स्टेटमेंट गलत दिखा सर दूसरा स्टेटमेंट भी चेक कर लो कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हो काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ता है, और अगर काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ता है तो आपके कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या करेंगे, जीरो पे क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी भी जीरो। सर पहला वाला ऐसे ही गलत है, ये स्टेटमेंट सही हो गया, कौन सा ऑप्शन हो गया, रीजन इज करेक्ट बस असर्शन इज इनकरेक्ट। आंसर क्या आ जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। चलो भैया पोल भैया मुस्कुरा दो यार, आ जाओ आपकी बात। यस ठीक है, बहुत बढ़िया, 63% जनता, ये देख लो हो जाएगा। समझ में आ रहा है? अरे समझ में आ रहा है क्या हुआ हमारी जिंदगी में, इंट्रोपी टेम्परेचर बढ़ा। अब कोई बोले सर सॉलिड, एक बच्चा है वो बोला सॉलिड, अरे भैया सॉलिड का इंट्रोपी एक बात बताओ, याद करो क्रिस्टलाइन सॉलिड का इंट्रोपी निकालने का एक तरीका बताया गया था आपको, यही एक बंदा था जिसको हम निकाल सकते हैं, यही एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है जिसकी एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते थे। थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से हमने सीखा था, थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से ये फॉर्मूला याद किया था कि सर इंट्रोपी की वैल्यू किसी भी क्रिस्टलाइन सॉलिड की जीरो केल्विन से कितने केल्विन पे निकाला जा सकता है, निकाल सकते हो, हो जाएगा भाई, श्योर हो, निकाल दो। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोला जाता है, अगले क्वेश्चन में क्या बोला जाता है, अगले क्वेश्चन में, अरे भाई साहब इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन, इतना डिफिकल्ट यार, कैसे होगा इस क्वेश्चन का आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर देखिए क्या आएगा।
जल्दी। कितना आएगा भाई? अब तो टाइम होने वाला है। किसने मुझे बोला कि नहीं सर आप क्वेश्चन के पीछे मत बोलिए, इसलिए मैं चुप रहा, अंदर ही अंदर गाना गुनगुनाता रहा कि बहुत प्यार करते हैं तुमको सनम। हाँ जल्दी क्या होगा सर? सॉलिड और लिक्विड, मान लो कोई सॉलिड है, कोई इसमें लिक्विड में जा रहा है, इसके केस में देखोगे तो डेल्टा एनजी की वैल्यू क्या होगी सर? जीरो होगी। या फिर अगर डेल्टा we, delta NG की बात करें, delta H minus delta U is equals to P delta V, या फिर बोल देते हैं डेल्टा एनजी आर टी। अरे सर एक बात बताइए, अगर सॉलिड और लिक्विड होगा तो सर ये बात तो सही कह रहा है कि सॉलिड और लिक्विड के केस में, सॉलिड और लिक्विड के केस में, सॉलिड और लिक्विड के केस में क्या होगा? सिग्निफिकेंट नहीं होगा, सिग्निफिकेंट नहीं होगा। Solid and liquids do not suffer any significant volume change upon heating. Solid और लिक्विड ऑब्वियस है भाई, अगर पानी को, अगर आइस है, आइस को अगर वाटर में कन्वर्ट करेंगे तो ऐसा नहीं होगा कि एक इतना छोटा सा वाटर पूरा का पूरा आइस पूरा का पूरा रूम भर दे, ऐसा नहीं होता, वॉल्यूम थोड़ा बहुत चेंज करता है। तो ये बात भी सही है और स्टेटमेंट भी सही है, ये असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है और ये इसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी दे रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर क्या आ जाएगा कि sir assertion reason both are correct, but reason and reason is correct explanation of a. Significant meaning भाई बहुत ज्यादा चेंज ना हो, मतलब अब यार कोई ऐसे चेंज, सर चेंज होता है ना सर, आइस का वॉल्यूम वाटर में कन्वर्ट होता है तो 0.001 चेंज हो जाता है, भाई वो नहीं काउंट करेंगे ना। सिग्निफिकेंट का मतलब बहुत ज्यादा चेंज ना दिखे, बहुत बड़ा चेंज ना दिखे। अब मान लो तुम्हारा कोई दोस्त आए बोले भाई तुझे पता है मेरे पिछले टेस्ट में कितने मार्क्स थे, 360, और इस बार पता है कितने आए हैं, 361, तुम उसको बुला के अवार्ड दोगे क्या? सिग्निफिकेंट चेंज दिख रहा है, जो सिग्निफिकेंट का मीनिंग पूछ रहा था, देख रहा है बेटा कितना सिग्निफिकेंट मीनिंग दिख रहा है यहाँ पे। इसको लगता है तुझे कि अवार्ड दिया जाएगा कि 360 के बदले 361 आए, घर वाले बुला के ऐसे बोल रहे हैं बेटा क्या तरक्की करी है तुमने। हाँ सिग्निफिकेंट मतलब क्या हो जाएगा, सिग्निफिकेंट मतलब क्या हो जाएगा कि भाई बहुत बड़ा चेंज ना आए। हाँ भाई क्वेश्चन अपने को मिलेगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस में थोड़ा सा टाइम देना है, सोचना है। देखो अब जनता कम होगी ना, जनता कम हो गई ना 53%, यही सब सब यही से पता चलता है भाई, यही से पता चलता है कि भैया 53% जनता सीरियसनेस अभी जब लास्ट तक पहुंचेंगे ना, इस, इस वीडियो के लास्ट तक जब पहुंचेंगे, जब हम एंड तक पहुंचेंगे, जनता अपने आप और कम होती जाएगी, ठीक है, और कम होती जाएगी। रीजन कि भैया रिवीजन करते नहीं हम, रिवीजन करेंगे तो ऑब्वियस है चीजें अपनी शानदार रहेंगी। सॉलिड और लिक्विड का वॉल्यूम बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंटली चेंज नहीं करता है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन के बीच में बोलना नहीं है। ओके, तो चलो भाई पोल स्टॉप हो चुका है, जिन लोगों ने अटेम्प्ट करना था अटेम्प्ट कर लिया है। अब देखते हैं भाई कितना बेसिक सा क्वेश्चन, सिंपल सिंपल चीजें। देखो एग्जाम हॉल में ना ऐसे क्वेश्चंस की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा है। रीजन क्या है, रीजन क्या है कि यहाँ पे आप चीजों को देखोगे तो सिंपल डेफिनेशन बेस्ड है, तीन चार कॉन्सेप्ट को मिक्स कर दिया गया है। जैसे अब इसकी बात करोगे तो ये क्या है, कंबशन है। ये वाला क्या कर रहा है, कंबशन कर रहा है। तो ए का ऑप्शन देखना शुरू करोगे, ए का ऑप्शन देखना शुरू करोगे तो ए का ऑप्शन क्या दिखना शुरू होगा। अगर मैं ए के ऑप्शन को एग्जाम हॉल में बैठे बैठे लिखना चाहूँ तो ए थ्री हो सकता है, ए क्या होगा, थ्री होगा, ऐसे ही आंसर आ गया। ए क्या होगा, थ्री होगा, ऐसे ही आंसर आ जाएगा। लेकिन फिर भी मैं बाकी चीजों को भी चेक कर लेता हूँ। रीजन क्या है, उसका रीजन पता चलेगा। सर देखना, ये देखो, ये एक बोल रहा है हाइड्रोजन अपने पास, हाइड्रोजन क्या बोला गया, सो गैस से ये जा रहा है, तो सर बी का आंसर क्या आ जाएगा, ये बॉन्ड इंथैल्पी है, ये बी का आंसर। सर बी का आंसर क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। देखो बी का आंसर फोर दिया है, बी का आंसर फोर दिया है, मेरा आंसर यही आ जाएगा। यहां पे हाँ किसी बच्चे ने बोला वो बात सही है, थोड़ा सा यहां गड़बड़ है, ये अपने पास आ, उसका टू है ना, तो यहाँ पे गैस लिखा है, यहाँ पे एक्वस कर देता हूँ, ये एक्वस होगा बेटा। ये गलती से ना, ये मतलब सामने वाले ने जो क्वेश्चन टाइप किया है उसने दोनों को सेम ही समझा है, दोनों में डिफरेंस होगा। D is the correct answer. Exam hall में आप उसको एक्वस मान लीजिए, यहाँ एक्वस होना चाहिए, एक्वस होगा, यहाँ पे एक्वस होगा, यहाँ एक्वस होगा, और ये आंसर आ जाएगा थ्री फोर टू वन। इसका सी का आंसर क्या आ जाएगा, सी का आंसर क्या आ जाएगा, सी का आंसर क्या आ जाएगा, सी का आंसर टू है ना, तो लैटिस है। अच्छा नहीं नहीं, इसको एक्वस करना है, इसको एक्वस करना है, इसको एक्वस करना है, हाँ इसको एक्वस करना है। ये वन हो गया और ये क्या हो गया अपने पास हो जाएगा। चलो भाई तो ये देख ले, अब तेरे पास ऑप्शन था, तूने सेलेक्ट करना था, क्या आंसर आएगा, D is the correct answer, D is the correct answer. यार पोल ही हैंग हो जा रहा है यार, डर गया यार पोल। एक बच्चा बोला अभी इतने लाख लोग लाइव हो गए इस चक्कर में, पता नहीं कैसे हो गया। हाँ हाँ उल्टा हो गया, ठीक है, हाँ डी एक्वस होगा। बताइए पोली हैंग हो जा रहा है। चलो कोई नहीं, अगला क्वेश्चन देखते, अगला क्वेश्चन देखते, जिन लोगों का भी ऑप्शन आएगा D is the correct option, अपना अपना आंसर देख सकते हो। अगला क्वेश्चन देखो भाई साहब, क्या चीज दी गई है, क्या बोला गया है, क्या असर्शन रीजन भाई साहब। जितने लोगों की डिमांड थी कि सर ये क्वेश्चन चाहिए, इस टाइप का क्वेश्चन चाहिए, उतने क्वेश्चंस आ रहे, उतने टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं। जल्दी जल्दी जल्दी। Pressure does not have, sorry बोलना नहीं है, ओहो सॉरी सॉरी, काफी डिफिकल्ट है भाई, काफी डिफिकल्ट क्वेश्चंस चल रहे हैं, डिफिकल्टी पे डिफिकल्टी चीजें चल रही हैं, क्या होगा। हमारे बोलने में डर ही लग रहा है यार, कहीं पता चला कोई बोल देगा कि सर मेरा सर सारे के सारे क्वेश्चन सही हो जाते अगर आप बीच में ना बोलते तो, इसलिए डर के रह रहा हूं मैं साइड में। देख रहे हो तुम लोग का डर। ये क्वेश्चन अपने पास आपको भी पता है कि हम लोग प्रेशर की जब भी बात करते हैं, प्रेशर का solubility of solid in liquid में कोई रोल नहीं होता, pressure of solid in liquid में कोई रोल नहीं होता प्रेशर का। रीजन क्या है कि भैया सॉलिड और लिक्विड में they are highly incompressible and they are unaffected by change in pressure. मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? देख ले भाई, आज तेरे पास ऐसे ऐसे क्वेश्चंस लेके आया हूं ना, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस तू खुद सोचेगा कल मैं आराम से, मतलब क्या है यार ये, सिस्टम हैंग हो जा रहा है भाई, सिस्टम हैंग हो जा रहा है, ठीक है, हाँ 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 ठीक है, चलो सिस्टम हैंग हो जा रहा है भाई अपना, क्या बोला जाए भाई, सिस्टम हैंग हो रहा है और कुछ नहीं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो भाई, हाँ भाई हो गया, बहुत बढ़िया यार, क्या बात है। चलो क्या निकालना है, मास परसेंटेज निकालना है, मास परसेंटेज निकालना है, वॉल्यूम परसेंटेज निकालना है। तो भैया शुरू हो जाओ, क्या हो जाएगा सर? मास परसेंटेज कैसे निकालते हैं, सीधी सी बात है, मास कम परसेंटेज कैसे निकालते हैं, ये डिवाइडेड है भाई। अरे यार कैसी बातें कर रहे हो यार तुम, एक बोल रहा है सर ऑप्शन गलत दिया है भाई, डिवाइडेड था ये गलती से, ओहो क्या यार, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, इसको ऐसे कर दो, इसको ऐसे कर दो यार, क्या बोलूं मैं अब, ठीक है। क्या आ जाएगा ये, क्या हो जाएगा, mass percentage mass upon this, volume percentage volume upon this, molality क्या है, moles of solute divide by volume of solvent. क्या है यार, कुछ गड़बड़ किया इसने सॉल्यूशन। मैंने ये सोच के आज क्वेश्चन नहीं पढ़ा, मैंने कहा नहीं यार हमारा बंदा काफी काम का है, चलो, लेकिन ऐसे म-, पढ़ने वाले कर चुके होंगे। सर ए का आंसर क्या आएगा, टू, ए का आंसर आएगा टू, ए का आंसर आएगा टू, तो पहले ही सी और डी हटा दो, सी और बी हटा दो, ए का आंसर आएगा टू, बी का आंसर आ गया वन, मोलालिटी का आंसर आ जाएगा फोर और डी का क्या आ जाएगा थ्री। तो ये क्या हो जाएगा, मेरा करेक्ट आंसर ए आ जाएगा। ऐसे अटेम्प्ट करने वाले सब लोग कर चुके होंगे, जो मैं मिस्टेक्स बता रहा हूं वो फिर से गया पोल, ठीक है, सिस्टम ही हैंग हो रहा है भाई आज, पोल पे पोल हो रहा है। जल्दी।
कुछ ज्यादा ही डिमांड हो गई भाई, कुछ अंधेरा अंधेरा सा चल रहा है, ठीक है चलो, एक्चुअली पोल नहीं चल रहा था, मैंने उसको सही करने की कोशिश करवा रहे, ठीक है। अब देख ले भाई अगला क्वेश्चन देख, अगला क्वेश्चन देख भाई साहब, सिग्निफिकेंट फिगर के क्वेश्चन, सिग्निफिकेंट फिगर के क्वेश्चन, सिग्निफिकेंट फिगर के क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं। इतना प्यारा सा सुंदर सा क्वेश्चन है भाई साहब, ये देख लीजिए आपके पास, I hope so चल जाए, ठीक है। Which are the following rules regarding the significant figure and their calculation is incorrect? कौन से इनकरेक्ट हैं, कौन से इनकरेक्ट है अपने पास, कौन से इनकरेक्ट होंगे बता सकते हो? जल्दी से जल्दी आंसर बताओ, जल्दी से जल्दी आंसर बताओ, क्या होगा, क्या होगा? एक बच्चा बोल रहा है इतना इजी क्वेश्चन नहीं आता है। बात तो सही है बेटा, इतना इजी क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन नीट में आते हैं, अब इजी तो क्या ही बोला जाए, लेकिन चलो हाँ, इतना इजी क्वेश्चन एडवांस में नहीं आता बेटा, आपका स्टेटमेंट सही है, इतना इजी क्वेश्चन एडवांस में नहीं आता। इवन जेई, जेई एडवांस में भी जाओगे तो जेई एडवांस में भी मिल जाएगा इस टाइप के क्वेश्चन, बस यही है कि एप्लीकेशन थोड़ा अलग से। इवन सिग्निफिकेंट फिगर का तो एप्लीकेशन ही एप्लीकेशन मिलता है भाई साहब, हर एक चीज को ही राउंड ऑफ करके बोलते हैं कि राउंड ऑफ करके बता दो।
आंसर क्या होगा? B is the correct answer. Answer क्या होने वाला है? B is the correct answer. आप सब लोगों को पता है रीजन क्या है, B is the correct answer. ये क्या बोल रहा है? मोस्ट प्रिसाइज फिगर में जब आप मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन करते हो, जब आप मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन करते हो तो आप उसमें कौन सा फिगर लेते हो? लीस्ट प्रिसाइज फिगर लेते हो। B is the correct answer. आप जब मल्टीप्लीकेशन डिवीजन करते हो तो उस टाइम पे आप लीस्ट प्रिसाइज फिगर लेते हो कि सर अगर मुझे किसने बोल दिया 1.34 इंटू 2.0 2.0312, इसका आंसर देना है तो आंसर देते टाइम मैं कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स लूंगा? तीन, बस उसी में आंसर दूंगा। क्यों? क्योंकि लीस्ट प्रिसाइज फिगर में मुझे आंसर देना है। करेक्ट आंसर। इनकरेक्ट कौन सा ऑप्शन होगा? B is the incorrect option. B is the incorrect option. क्या होगा? B is the incorrect option. देख लो ये है बेटा, फिर देख लो अब क्या पोल चला है भाई साहब, पोल चला है। बस ये है कि हाँ परसेंटेज कम हो गई है क्योंकि इस क्वेश्चन में अच्छा क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा टाइम देना था, पढ़ना था और कुछ नहीं, ठीक है, थोड़ा पढ़ना था, टाइम देना था, सीखना था कि हाँ यार ये क्वेश्चन कैसे कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखो अपने पास क्या है। चलो भाई इस क्वेश्चन में जब भी आप रेडॉक्स रिएक्शन कर रहे हो, ऑलरेडी बैलेंस्ड रिएक्शन दी हुई थी, और याद करो रेडॉक्स रिएक्शन में टाइट्रेशन हो चाहे कुछ भी हो, हमने एक चीज पढ़ी थी कि नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स हमेशा क्या करना है, इक्वल करना है। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स क्या कर रहे हैं, इक्वल कर रहे हैं। सर KMnO4 manganese का एन फैक्टर देख लीजिए, मैग्नीज का एन फैक्टर यहां प्लस सेवन से मैग्नीज कहां आ रहा है, प्लस टू में आ रहा है। मैग्नीज का N factor sir number of moles यहां पे क्या निकालोगे, एन फैक्टर MnO4 का इंटू मोलारिटी MnO4 की मोलारिटी इंटू क्या करोगे, वॉल्यूम is equals to इसका एन फैक्टर, इसका N factor into molarity into volume, यही करोगे। ये H two C two O four का, H two C two O four का, ये किसका होगा, ये सर KMnO4 का होगा, यही करने वाले हो। सर इसका एन फैक्टर कितना है KMnO4 का, 5, सर 5 है उसका, सर कितना होगा 20 इंटू जीरो पॉइंट वन, एंड इसका एन फैक्टर कितना है C2O4 का, यहां पे ऑक्सीडेशन नंबर देखोगे कितना आ जाएगा प्लस थ्री, यहां पे देखोगे प्लस थ्री, कैसे, अरे sir C two O four minus two, ये two x minus eight is equals to minus two, x की वैल्यू निकालोगे प्लस थ्री आ जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा तो प्लस फोर आएगा, एक कार्बन में दो का चेंज, इसका एन फैक्टर निकालोगे तो टू आएगा। सर एक कार्बन में दो, एक का चेंज, दो कार्बन में दो का चेंज, मोलारिटी कितनी हो गई, मोलारिटी कितनी हो गई सर, मोलारिटी नहीं पता, इनटू वॉल्यूम एच किसका, H two C two O four का, molarity into volume H two C two O four का कितना आएगा, तो वो कितना आना चाहिए सर, वो कितना आना चाहिए, फाइव आना चाहिए। Molarity into volume H two C two O four का जो भी ऑप्शन होगा जिसका answer molarity into volume H two C two O four का फाइव आ जाए, इसका मल्टीप्लाई करके देख लो, इसका मल्टीप्लीकेशन मोलारिटी इंटू वॉल्यूम करके देखो फाइव आ रहा है क्या, नहीं सर, किसके इक्वल आ रहा है, टेन के इक्वल। इसका करके देखो मोलारिटी इंटू this क्या आ गया, फाइव आ गया। इसको करोगे जीरो पॉइंट फाइव, इसको करोगे जीरो पॉइंट टू, तो आंसर क्या आएगा, B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer. एक बोल रहा इतना लंबा करना था, भैया मैं टीचर हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, बता रहा हूं ना, अब मैं जल्दी बता दूंगा तो भी कहोगे कि सर जल्दी बता देते, तो ऑब्वियस है ना मुझे उनको भी बताना है, कुछ तो ऐसे भी होंगे कि एम से एम काट क्यों नहीं देते। अबे थोड़ा ठीक है ना, गलती हुई तो सीख ले भाई, इतना बड़ा क्वेश्चन, इतना बड़ा आंसर एग्जाम हॉल में थोड़ी ना तुझे वो दिया जा रहा है। पोल फिर से हैंग हो जा रहा है, चलो कोई बात। अरे मिस्टेक से सीखो भैया, एन फैक्टर निकालना कैसे सीखा जाता है। एन फैक्टर यहां पे मैग्नीज में कितने का चेंज आ रहा है, फाइव का। कार्बन डाइऑक्साइड में सी टू ओ फोर में कितने कार्बन है, दो। एक कार्बन में कितने का चेंज, एक का। दो कार्बन में कितने का चेंज, दो का। तो सर एन फैक्टर टू से मल्टीप्लाई करो, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट तो इक्वल कर ही सकते हैं, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट मोलर से कर लो, हो जाएगा। श्योर हो, बहुत बढ़िया। रॉन्ग हुआ होने दो, रॉन्ग हुआ होने दो, बस ये है। अच्छा पोल वाला तुम्हारे पोल में, अच्छा भाई बहुत बड़ा सॉरी यार, बोल रहा है कि बच्चा कि सर मैं जब सही आंसर दे रहा हूं तो पोल गलत हो जा रहा है, पोल हैंग हो जा रहा है, गलत आंसर दे रहा हूं तो पोल चल जा रहा है। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, हाँ मिनिमाइज हो, चलो पोल को छोड़ो, पोल नहीं चल रहा, कोई दिक्कत नहीं, आगे चलते अगला क्वेश्चन देखते। दस क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन आपके सामने पड़ा है, टेंथ क्वेश्चन आपके सामने पड़ा है, बताइए आंसर क्या होगा। टेंथ क्वेश्चन जिसका चल जाए देखते हैं, टेंथ क्वेश्चन आपके सामने पड़ा है, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। क्या आंसर आएगा, क्या आंसर आ जाएगा? आप सब लोग, आप सब लोग, अरे बोला स्टॉप, क्या होगा आंसर? इन सबका आंसर कितना आ जाएगा? D is the correct answer, D is the correct answer. देख लो 25% जनता, 25% जनता, भाई साहब कहां पे रहते हो यार, कैसे करते हो, क्या होता है भाई, क्या कर रहे हो? कैलकुलेशन में टाइम, इस कैलकुलेशन में टाइम लग रहा है, इस कैलकुलेशन में टाइम लग रहा है भाई साहब, इस कैलकुलेशन में अगर टाइम लग रहा है कि नंबर ऑफ मोल्स नहीं निकालने में टाइम लग जा रहा है, आठ अपॉन कितना हो जाएगा, एनएओएच का कितना हो जाता है फोर्टी, वन अपॉन फाइव को क्या लिखेंगे जीरो पॉइंट टू, इसका mole fraction zero point two upon one point two, one by six लिखेंगे, वन बाई सिक्स से जीरो पॉइंट वन सिक्स सेवन, जैसे ही आया इसको कैंसिल आउट कर दो, इसको कैंसिल आउट कर दो। मोलालिटी की बात करते हो, मोलालिटी की बात करते हो, मोलालिटी क्या होता है, number of moles of solute, sir solute के मोल्स कितने हैं जीरो पॉइंट टू, और mass of solvent in KG, mass of solvent in KG 18 gram पानी को क्या लेंगे? मोलालिटी का फॉर्मूला गलत हो गया, अच्छा ऐसे चलोगे, ऐसे चलोगे, मोलालिटी का फॉर्मूला गलत हो जा रहा है अभी सर, इसीलिए तो आपको रियलाइज कराने के लिए तो ये सेशन है, ये रियलाइज कराने के लिए ही तो सेशन है भाई। अरे पोल चले ना चले छोड़ देना यार, तू अपना काम कर, देख ले यार यहाँ पे सही हो रहा है नहीं हो रहा है, एक काम करना अपना जाते जाते बता देना कितना सही कितना गलत। अभी तो देख लो भाई, इजी क्वेश्चन भी डिफिकल्ट हो जा रहा है, क्यों हो रहा है उसके पीछे का रीजन आप सोचो ना एक बार कि सर ये इतना इजी बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आपने गलत कर लिया, उसके ऊपर वर्क कीजिए। सिली मिस्टेक क्या होता है बेटा, मिस्टेक होता है, सिली तो आप हरकतें करते हो ना, मिस्टेक सिली थोड़ी ना होती है, मिस्टेक बहुत भारी पड़ती है। माइनस वन, मतलब माइनस वन तो माइनस फाइव का आपको लॉस है। अगला क्वेश्चन देखो क्या बोला जा रहा है, अगला क्वेश्चन देखना क्या बोला जा रहा है। कैलकुलेशन करनी है करिए कैलकुलेशन, एग्जाम हॉल में ऑप्शंस मिलेंगे।
कितना आ जाएगा भाई? सीधा सीधा इसका आंसर कितना आ जाएगा? 1.41 कितना आ जाएगा? 1.41 आपके लिए आंसर ये देख लो भैया, जिनको ये फॉर्मूला याद हो मोलैरिटी का, मोलैरिटी का फॉर्मूला याद हो भैया देख लो। अब ये कैलकुलेशन में टाइम लग रहा है तो भैया कैलकुलेशन तुम पहले ये तो निकाल के लाते, तुम ये तो निकाल के लाते, बी आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा आंसर? क्या आएगा? B is the correct answer, B is the correct answer. थोड़ा परसेंटेज बढ़ा है, बहुत अच्छी बात है। यही चीज देखनी है अपने को, यही चीजें देखनी है। सीधा सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, उसमें भी अगर आप फंस रहे हो, ठीक है कैलकुलेशन में टाइम लगा यहाँ पे, वो भी कैलकुलेशन में आप देख सकते हो कि यार ये कितना हो जाएगा, 1.544 हो जाएगा, और यहाँ 63 बाई 69 ऑलमोस्ट 0.99 से, मतलब 1.54 से कम होना चाहिए, 1.54 से थोड़ा कम होना चाहिए। एक ही ऑप्शन एलिमिनेट करके आएगा, एक ही ऑप्शन एलिमिनेट करके आएगा। एक बोला फॉर्मूला याद नहीं है, हाँ गलती हमारी है बेटा, हमने गलती करी, हमने ये क्वेश्चन लेके आए, हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप तो बस ऐसे ही उठ के आ जाया कीजिए कि अच्छा आया है मास्टर, कुछ ना कुछ तो कराएगा। चलो अगला क्वेश्चन देखना, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, करके देखिए क्या मजा आता है।
क्या आएगा सर? कैलकुलेट करेंगे। अब आपको क्या बोला गया कि सर इसका मास आपको नहीं पता है, तो आप एम टू ओ एक्स का मोलर मास निकाल लिया आपने। सर 56 मेटल का मास है, दो एटम है, मुझे नहीं पता ऑक्सीजन कितना है, तो ऑक्सीजन का 16 है, एक्स निकाल दो, 16 है, एक्स निकाल दो। अब यहाँ पे देखोगे कैलकुलेट करके तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, 448 आ जाएगा and this will be 1112 plus 16 x is equals to 2.8। ये अब सॉल्व करेंगे, अब ये सॉल्व करना शुरू कीजिए, ये सॉल्व करना शुरू कीजिए, ये सॉल्व करके देखेंगे आपको अगर दिख, मतलब वही बात है, अदरवाइज आपको बहुत सारे लोगों को दिख जाता है कि हाँ यार इसको मैं सॉल्व करूँगा, जैसे सिंपल सा सॉल्व करने की कोशिश करोगे, ये 28 से ही जैसे आप कैंसिल आउट करना शुरू करोगे आपको कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। ये देख लो, अरे सर एक मेटल अपने पास एक मेटल ऑक्साइड है जिसके पास इतना 112 ग्राम मेटल है, सॉल्व करेंगे, ऐसे तो मुझे इसकी भी जरूरत थी नहीं। ये कौन सा आयरन दिख रहा था, आयरन दिख रहा था क्या, ये आयरन दिख रहा था, 56 ग्राम है, ये आयरन दिख रहा था, ये आयरन है। आयरन का फॉर्मूला आपको भी पता है, आयरन के मेटल ऑक्साइड का फॉर्मूला एग्जाम हॉल में अगर बैठे हो ना तो भैया कुछ नहीं, आयरन का मास दिया है, आंसर कितना आ जाएगा, सी का आंसर कितना आ जाएगा, 3 आंसर आ जाएगा, 3 आंसर आ जाएगा, 3 आंसर आ जाएगा। जो लोग कर रहे हैं भैया, जिनको तेजी से एग्जाम हॉल में जिसको बोलते हैं ना क्लिक कर जाना, सर ये किसका मास दिया है, किसका मास 56 होता है, आयरन का ना, आयरन के फॉर्मूला क्या होगा, F E two O three होता था, ऐसे भी निकाल सकते थे, नहीं तो आप इसको सॉल्व करके निकालेंगे। जैसे कोई बोला सॉल्व करो, लो बेटा मैं एग्जाम में बैठूँगा तो ऑब्वियस है अगर आपकी कैलकुलेशन सही है, अगर आपकी कैलकुलेशन सही है, अगर आपकी कैलकुलेशन सही है तो आप देखो कैसे सॉल्व करोगे। कोई बोला सर आप एग्जाम में कैसे सॉल्व कर देते, ये ले भाई तू मेरे से बात कर रहा है तो ये ले भाई, इसको देन 10 कर दिया, ये देख 28 से ना इसको कैंसिल आउट करेगा तो ये 4 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, 28 से 4 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। ये देख ले भाई 160 इज इक्वल्स टू 112 प्लस 16 एक्स हुआ। अब बात कर 48 इज इक्वल्स टू 16 एक्स, यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई 3। अगर मुझे सॉल्व करना होगा ना, जो भी मेहनत कर रहा है, जिसकी भी कैलकुलेशन सही है, वो देख लो अपने पास, वो 3 वैसे भी निकाल देगा। कोई जरूरी, हाँ हो सकता है एग्जाम हॉल में सर डर लग रहा हो, टॉपर को भी डर लग सकता है कि सर आयरन ही क्यों मान ले, तो कैलकुलेट करने जाएगा ना तो भाई इतना फास्ट कैलकुलेशन होना चाहिए। अब तुम सोचोगे नहीं सर ऐसे ही कैलकुलेट कीजिए, कुछ 2.8 से मल्टीप्लाई कीजिए 112 को, भाई टाइम क्यों वेस्ट करना है, क्यों वेस्ट करना है आपको। अब वही ना कि आप जैसे कोई बोलो सर आप कैलकुलेशन करके दिखाओ, भाई तुझे डाउट नहीं होना है। मैं तो छोड़, कोई टॉपर बच्चा भी होगा वो भी बहुत फास्ट कैलकुलेशन करता है, क्योंकि उसको पता होता है यार 28 112 कहीं देख लेता हूँ काट पीट के कुछ हो जाए, क्योंकि उसको पता है बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन करने का कोई लॉजिक नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा, सी क्या हो जाएगा, 3 is the correct answer, 3 is the correct answer, C is the correct answer. देख लो जो लोग बी सोच रहे थे, एक बात बताना, बी वाले लोग क्या मतलब क्या सोच के बी बोल रहे थे? ठीक है, बी वाले लोग क्या सोच के बी बोल रहे थे भाई कि भाई टू कैसे होगा, मतलब ये फॉर्मूला कितने लोगों ने ऐसा फॉर्मूला कहीं देखा होगा यार, मतलब कुछ भी, ठीक है, कुछ भी भाई साहब, कुछ भी। ओके हाँ चलो भाई, चलो बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देख भाई क्या दिया है, जल्दी बता। ये भी मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ ना, ये भी अपने आप में मतलब बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग, आपको इसको कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी। अगर आपको लगता है ना कभी भी कैलकुलेशन करने की जरूरत ही नहीं है भाई। कुछ लोगों के साथ देखो, कुछ लोग तो चलो टाइम पास करने आए, लेकिन जो लोग सही में मेहनत कर रहे हैं, कुछ लोग बी आंसर टिक कर रहे हैं, कुछ ए टिक कर रहे हैं, बेटा थोड़ा सा टाइम दे के पढ़ लो। तो रीजन क्या है कि इसमें सीधा सीधा लिखा हुआ 88 ग्राम ऑफ CO2। एक बात बता, 88 ग्राम CO2 दिया हुआ है, 88 ग्राम CO2 दिया है, उसमें तुझे ये हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन का मतलब कार्बन और हाइड्रोजन होगा। अब कार्बन और हाइड्रोजन होगा तो भाई कार्बन से क्या प्रोड्यूस होगा CO2, hydrogen से क्या प्रोड्यूस होगा H2O।
तो सर कार्बन, सर 88 ग्राम में कितना कार्बन है निकाल लो, 24 ग्राम कार्बन है। मैंने इतना कैलकुलेशन किया भाई, तुम्हें लगता है इसको कैलकुलेशन करना था, इसको कैलकुलेशन करना था क्या? ये कैलकुलेट करने में अगर आप टाइम वेस्ट कर रहे हो तो भाई कोई बात नहीं, एग्जाम हॉल में इजी क्वेश्चन को भी आप डिफिकल्ट बना दोगे। आंसर क्या आ जाएगा? आंसर मेरा आ जाएगा सी, आंसर मेरा आ जाएगा सी। ये क्या आ जाएगा आंसर? सी। बहुत बढ़िया, चलो भाई थोड़ी आबादी फिर से रिटर्न आई, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा? सी। आंसर क्या आएगा? सी। चलो बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखो जल्दी जल्दी, थोड़ा फास्ट देख लो भाई। 68.9%, 68.9%, ठीक है, 68.9% जनता अपने पास भाई सही है। अब थोड़ा सा देख लो, कोई बोला टाइम इंक्रीज करो बेटा, एग्जाम हॉल में इस क्वेश्चन के लिए ज्यादा टाइम नहीं दे सकते, हाँ थोड़ा बहुत कैलकुलेशन के लिए, और कैलकुलेशन भी इतना डिफिकल्ट नहीं बना सकते, आप देखोगे आसपास का आंसर आ जाएगा। एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना चाहते हो तो मैंने इस तरह से कैलकुलेट करके दिया। अब तुम्हें लगता है एग्जाम हॉल में जो बंदा बैठा हुआ है वो इतना टाइम थोड़ा देगा, वो फटाफट एक मिनट में लिखेगा, आंसर कैलकुलेट करो, निकालने की कोशिश करो। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखो भाई, अटेम्प्ट करो।
जल्दी। आंसर कैसे निकाल रहे हो भाई? एक बात बताओ, मेटल नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या बनेगा? क्रॉस करके यही बनेगा। मेटल का फॉर्मूला क्या मिल गया? 64। नाइट्रेट का फॉर्मूला देखोगे तो नाइट्रोजन का कितना हो गया? 14, और 16 थ्री का कितना हो गया? 48। इस पूरे के होल ट्वाइस करेंगे, इसका वैल्यू कितना आ रहा है? 62, 62 इंटू टू वन हो गया, और 124 प्लस 64 188 आंसर आएगा। 188 आंसर आना शुरू होगा। 188 is the correct answer. Answer क्या आ जाएगा? डी। टाइम इंक्रीज नहीं होता यार, ठीक है, टाइम इंक्रीज नहीं होता यहाँ पे। टाइम इनका बाई वैलेंट का मतलब क्या होता है ये बात बताओ। बाई वैलेंट का मतलब भैया ये इजी कौन से क्वेश्चन, एक बोल रहा है हाँ नाइट्रेट नहीं पता था भाई साहब, नाइट्रेट किसको बोलते हैं ये नहीं पता। एक बोल रहा है टाइम, भैया बात वही है ना कि फिर दिक्कत हो जाएगी और कुछ नहीं। अभी तक देख लो एक घंटा होने को अभी शायद कितने क्वेश्चन हुए, पंद्रह क्वेश्चन हुए एग्जैक्टली। तो भैया देख थोड़ा फास्ट कर, टाइम देंगे तो टू से मल्टीप्लाई नहीं किया, क्यों नहीं किया भाई? किसी ने रोका था? नहीं रोका था ना, तो करना चाहिए था ना। अरे कोई बात नहीं, जिनका लगता है कि हाँ टाइम इंक्रीज करने से बेटा एग्जाम हॉल में तुम्हें ही पता है, इसका मतलब तुम सीरियसली बैठ के भी इस, इस प्रैक्टिस सेशन को एंजॉय ही नहीं कर रहे हो। तुम एक बहुत एग्जाम हॉल में जाके तुम नेगोशिएट करोगे क्या? इस क्वेश्चन में साठ सेकंड मिल रहे हैं, पागल हो, साठ सेकंड मिल रहे हैं इस क्वेश्चन पे, इस क्वेश्चन को करने में साठ सेकंड, मतलब एग्जाम हॉल में तुम्हारे पास ये अलग ही लेवल पर दिमाग चलाता है, उस टाइम अलग ही लेवल पे चल रहा होता है। वैसे ही सोचिए, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी।
अगला क्वेश्चन देखिए, कुछ लिमिटिंग रिएजेंट का दिया हुआ है, आंसर निकालिए। मैं रिएक्शन लिख देता हूं, बाकी आपको आंसर खुद से निकालिए। क्या आंसर आ जाएगा? C is the correct answer. Hydrogen कितना बच जाएगा? हाइड्रोजन कितना बचेगा? 0.8 litre. C is the correct answer. देख लो, अब देखो यहाँ गलतियां किस लोग, कितने लोग कर रहे हैं, कितने लोग गलतियां कर रहे हैं, देखो अपने पास, ठीक है। ये अपने को भाई, ये अब इस तरह क्वेश्चंस कोई नहीं पकड़ पा रहा। Limiting reagent once upon a time पता नहीं कब से सिखाया गया। एक बोल रहा सर समझाया करो भैया, ये क्वेश्चन ऑलरेडी इससे क-, पता नहीं कितनी खतरनाक खतरनाक चीजें क्लास में हो चुकी हैं और अभी भी लग रहा है, उसका कुछ नहीं कर सकते। अरे भैया ये एक बात, अरे कोई बोल रहा है सर आप बोल के समझाया, क्यों समझाऊं भाई, क्लास में था ना, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस है ना, आप खुद से सोचो ना, ये लिमिटिंग रिएजेंट कैसे डिसाइड हुआ। एक लीटर के लिए एक लीटर चाहिए तो बारह लीटर के लिए बारह लीटर चाहिए होगा, नहीं दिया है बारह लीटर तो ऑब्वियस ये लिमिटिंग रिएजेंट नहीं होगा, इसके अपोजिट वाला लिमिटिंग रिएजेंट होगा, हो गया। हर एक चीज पे भाई कुछ आगे तो बढ़ोगे। ऑप्शन नहीं देखा ठीक से तो ठीक से देखो, एग्जाम हॉल में गलतियां करने के मतलब गलती करके थोड़े ना सीखेंगे यार। टाइम सर सफिशिएंट है, एक मिनट बहुत ज्यादा होता है इस क्वेश्चन के लिए, एक मिनट काफी। एचसीएल बोल रहा है लिक्विड होता है, देख सब जगह ऑप्शन में गैस लिखा है इसीलिए लिखा है, उसको पता था तेरे जैसे लोग बैठे हैं इसलिए उसने सारे ऑप्शन में एचसीएल गैस लिखा है, ठीक है। चलो लिमिटिंग रिएजेंट हो गया, आ जाओ भाई अगला क्वेश्चन देखो सॉल्यूशन चैप्टर का।
क्या आंसर आ जाएगा? C is the answer. Raoult's law के ऊपर क्वेश्चन है, राउल्ट्स लॉ के ऊपर क्वेश्चन है, सीधा फॉर्मूला पुट करके आंसर निकाल देना है, सीधा फॉर्मूला पुट करके आंसर निकाल देना है। तब भी इसमें बहुत सारे लोग 46.2 टिक कर रहे हैं। इसी को बोलते हैं गलतियों को एनालाइज कीजिए, देखिए कहाँ कहाँ गलतियाँ हो रही है, उसके हिसाब से सीख लो। सीधा सीधा फॉर्मूला है, आंसर निकालिए, हो गया। कोई पूछे अब ये फॉर्मूला सर इसको एक्सप्लेन कीजिए, भैया ये राउल्ट्स लॉ था, बस इतना ही है इसका एक्सप्लेनेशन, ये राउल्ट्स लॉ था, यही एक्सप्लेनेशन बेटा। आगे चलो, ये देखो इसमें तो कोई कैलकुलेशन भी नहीं है, बस फंसाया गया है।
D is the correct answer, D is the correct answer. कैसे हुआ डी, ये देख लो भाई। वाई ए क्या होता था, P A upon P total होता था। पी टोटल मतलब सॉल्यूशन का प्रेशर लिखेंगे, पी ए का प्रेशर क्या होगा, P not A chi A, या फिर इसको सॉल्यूशन लिख सकते हैं, या फिर P not A chi A upon P not A chi A plus P not B chi B लिखते थे। भैया ये देख लो सर, ये आपको अगर कोई बोले सर यहाँ मुझे नहीं पता पीएस कौन सा है, बेटा एक कॉमन लॉजिक लगाओ, ये कभी हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, ये तीनों पॉसिबिलिटी हो ही नहीं सकती। सर पीएस का मतलब क्या है, प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, तो आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। देख ले भाई, इजी क्वेश्चन, बिना किसी कैलकुलेशन के भी क्वेश्चन है। अब यही सब क्वेश्चन एग्जाम हॉल में मिलेंगे, अच्छा हाँ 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 ये भी था, ये भी करना था, वो भी करना था, करते रहो, डायरेक्ट करना है। एक बोल रहा है सर मुझे पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है, कि सर कौन से चैप्टर से है। बेटा बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हो, ये बहुत बड़ी बात है, आपको ये चीज पता है कि कौन से चैप्टर से नहीं पता चल रहा है, बहुत बड़ी बात है। कुछ लोग नहीं पता चल रहा ना, बहुत अच्छा पढ़ाई कर रहे हो आप, ऐसे ही लगे रहो, अगले साल फिर से कोर्स तो खरीदना ही पड़ेगा ना। अगला question, B is the correct option. क्यों? क्योंकि सर आपके पास सारे के सारे, बहुत बढ़िया, सारे के सारे ये आइडियल सॉल्यूशन के एग्जांपल है। जब सेम टाइप का नेचर होता है तो वहाँ आइडियलिटी आती है, बाकी अगर अलग अलग मॉलिक्यूल्स आ गए, अलग अलग फंक्शनल ग्रुप्स आ गए, तो वहाँ पे आपको आइडियल सॉल्यूशन नहीं बन पाएगा। तो बस ये रहा। अगला क्वेश्चन देखो।
काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, काफी डिफिकल्ट क्वेश्चन है। हेनरीज लॉ से कोई डेविएशन नहीं होता, निगेटिव ना पॉजिटिव, तो पहले तो यही दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दो। और अगर भाई आप भूल गए, ऐसे तो पता चल रहा है कि अगर आपका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, इसका मतलब आप पॉजिटिव डेविएशन दिखाते हो। रीजन कि पॉजिटिव डेविएशन से क्या होगा, आपका ग्राफ ऊपर की तरफ चला जाएगा, आपका ग्राफ ऊपर की तरफ चला जाएगा, आपका बॉइलिंग पॉइंट। बहुत बढ़िया यार, ये कौन है फिर, कौन आया हुआ है, एक दो लिख रहा है कभी कभी कि सर this is best और वो कुछ समझ है, ठीक है, कौन सा चैप्टर चल रहा है, अजीब सा ही चल रहा है यार। बहुत बढ़िया, 86%, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड, सही है यार। मुझे तो एक बार वो डाउट ही हो गया, मैंने कहा पता नहीं कौन सा, एक बोल लगा कि सर इसका नाम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्यों रखा है, फिर मुझे लगा यार मैं कुछ ज़्यादा ही अच्छा पढ़ा रहा हूँ। चलो अगला क्वेश्चन देखो।
कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा? B is the correct answer, B is the correct answer. देख लो अब B is the correct answer कैसे आया, तो सिंपल सा आपने भी पढ़ रखा है कि भैया डाल्टन्स लॉ, सॉरी ये अपने पास जो, अ, relative lowering of vapour pressure था वो किसके इक्वल होगा, relative lowering of vapour pressure mole fraction के इक्वल होगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट के इक्वल होगा। Mole fraction of solute put कर दीजिए, कैलकुलेशन थोड़ा फास्ट कीजिए, इसको 1 कर दीजिए, वन बाई टेन हुआ, इस 10 को टेन बाई एम भी कर दीजिए, कैलकुलेशन सॉल्व कीजिए। हाँ भाई तो देख ले अपने को अब ये आंसर आ रहा है, हो गया। चलो भाई इस क्वेश्चन में जो इंपॉर्टेंट था ना वो ये था, ये चीज। एक बात बताओ, वाटर का वॉल्यूम और मास क्या होता है? सेम होता है। अगर आप वाटर को डबल कर रहे हो, इक्वल अमाउंट डाल दे रहे हो, तो मोलालिटी क्या हो जाएगी? अगर पहले की मोलालिटी एम डैश की वैल्यू पता है क्या हो जाएगी, एम बाई टू हो जाएगी। पहले की मोलालिटी अगर एम है तो बाद की मोलालिटी क्या हो जाएगी, एम डैश बाई टू हो जाएगी। क्यों? उसका रीजन है। रीजन क्या है? इसका आंसर जिन लोगों का भी बी आया है ना, बस उन्होंने ये चीज बस मिस कर दी है, इसलिए मैं कुछ बोल नहीं रहा था, बस हाईलाइट किया हुआ था, हाईलाइट कर दिया हुआ था, इसीलिए हाईलाइट किया हुआ था। भाई कोई बोल रहा है सर बोल दो, अरे भाई क्यों बोलूं, एग्जाम हॉल में तुझे टीचर आके बताएगा क्या? ये क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन इसी के लिए रखा हुआ है कि आप गलतियों सीखो। अगर इक्वल वॉल्यूम ऑफ वाटर डालोगे, पहले की मोलालिटी जो भी हो, बस ये जान जाओ कि इस मोलालिटी को डिफरेंट आएगा। अब यहां पे डेल्टा टीबी की वैल्यू कितनी है, 0.15, डेल्टा टीएफ की बात करेंगे सर ये क्या हो जाएगा, के बी इंटू अगर एम लिखते हैं और ये K F into M by two लिख देता हूं सर, एम एम कैंसिल, ये क्या आ गया टू के बी अपॉन के एफ आ गया, हो गया। Delta T F two K B, K B की वैल्यू कितनी है, के बी की वैल्यू कितनी है zero point five one two divide by one point eight six है, निकालो। के एफ डेल्टा टी एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, one point eight six into zero point one five into two into zero point five one two, निकालोगे कैलकुलेट करोगे तो आपको आंसर दिख जाएगा C is the correct answer, C is the correct answer. M by two कैसे हुआ भाई साहब, वॉल्यूम डबल कर दो, हो, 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 हो भाई साहब ये कितना डिफिकल्ट चीज है श्योर। कभी कभी जान के होता ना, कभी कभी कि मन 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 में ख्याल आता है कि अगर तुम ये क्वेश्चन ना पूछते तो कितना खुश होता मैं। डब्ल्यू वन की वैल्यू सर डबल कर दोगे तो मोलालिटी आधी हो जाएगी। यहां देखना बेटा, ये यहां टू कर दूंगा तो ये आधा हो जाएगा, हो जाएगा, श्योर हो। बाकी नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं बेटा, कभी-कभी हो जाता है, ज्यादा पढ़ लेने से भी दिक्कत आ जाती। क्या होगा सर, कितना आंसर आ जाएगा, zero point minus zero point two seven two. Delta T F की वैल्यू कितनी आ जाएगी, zero point two seven two आ जाएगा, और delta T F freezing point क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू सेवन, आंसर आ जाएगा। C is the correct answer, C is the correct answer. देख लो ये है, ये है। बी वाले लोगों को बस फॉर्मूला पता था, बी और डी, बी और सी वाले, खासकर जो बी वाले लोग हैं, भैया तुम उधर की गलतियों से सीखो, इसीलिए मैं हाईलाइट कर दिया था, मुझे पता था कि फंसोगे, इसलिए मैंने हाईलाइट किया था, सीखो, फंसोगे तो गलती हो, इस तरह की गलतियां नहीं करनी है भाई साहब, ऐसी गलतियों करने का कोई फायदा नहीं। अगला क्वेश्चन देखो, क्या आंसर आएगा? Answer is B, B is the correct answer. B जो होगा वही मेरा करेक्ट आंसर होगा। 60 इज द करेक्ट आंसर। बहुत बढ़िया, 84% जनता बहुत सही है यार। चलो अब जल्दी जल्दी आंसर निकालो, छोटे छोटे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हैं, ये देखना। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। करेक्ट आंसर क्या होगा? C is the correct answer, C is the correct answer. कैसे सर? टेम्परेचर को लोअर करोगे पाई की वैल्यू क्या होगी? कम। वॉल्यूम को बढ़ाओगे सर पाई की वैल्यू हो जाएगी कम। लेकिन हाँ, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ाओगे तो क्या हो जाएगा? नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ाओगे तो नंबर ऑफ मोल्स बढ़ेंगे और ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू क्या हो जाएगी? बढ़ती चली जाएगी। ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू क्या हो जाएगी? बढ़ती चली जाएगी। ठीक है, हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कीजिए, अगला क्वेश्चन कीजिए। एसोसिएशन हो रहा है, क्या आंसर आ जाएगा? B is the correct answer. Poll hang हो गया। B is the correct answer, B is the correct answer. किस तरह सर? अल्फा की वैल्यू क्या दी है? 0.4। अल्फा की वैल्यू क्या दी गई है? 0.4। अल्फा की वैल्यू अगर 0.4 है, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? आई की वैल्यू क्या हो जाएगी? आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी सर? आई की वैल्यू हो जाएगी I is equals to 1 plus 1 by n minus 1 into alpha, 1 plus 1 by n minus 1 into alpha. ये क्या हो जाएगा? आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 0.8। आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 0.8 आ जाएगी, 0.8 आ जाएगी, हो जाएगा। चलो भाई अगला क्वेश्चन करो। कितना आ रहा है सर? आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आई की वैल्यू देखोगे तो कितनी आ रही होगी, यहां देखना, आई की वैल्यू 2.8 इंटू 0.1 और आर की वैल्यू कितनी लूंगा, एटीएम में है तो 1/12 ले लेता हूं या 0.082। टेम्परेचर कितना है?
300 ले लेता हूं। इसको अगर सही से देखें तो ये अपने पास वन बाई ट्वेल्व, ये 25 आ जाएगा, 25 आ जाएगा और 25, 2.5, 2.8 इंटू 2.5, 2.8 इंटू 2.5 क्या हो रहा होगा? 2.8 इंटू 2.5 कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा ये? कितना आ जाएगा आंसर, कितना आएगा इसका? 2.8 इंटू बी होगा आंसर। सर ये 25 है, 25 को कितना कर देंगे? 2.8 इंटू 2.5 करेंगे, 2.8 इंटू 2.5 करेंगे तो सर 25 इंटू 25 कितना आ जाएगा? 6.89 आना शुरू होगा। ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 6.89 आएंगी। किस कितनी आ जाएगी? 6.89 आएगी। तो आंसर क्या आ जाएगा? A is the correct, A is the correct answer, A is the correct answer, A is the correct answer, A is the correct answer. चलो अगला क्वेश्चन देखना, अगला क्वेश्चन देखो जल्दी। तो ऑलरेडी दो चैप्टर हो चुके, जल्दी जल्दी फिनिश करो भैया। 50 क्वेश्चन का टारगेट है, 50 क्वेश्चन का टारगेट है। थर्मोडायनेमिक्स से भी कुछ क्वेश्चन शुरुआत में करे, कुछ अभी आएंगे, सारे के सारे, सारे के सारे क्वेश्चंस भैया। स्टेट्स ऑफ मैटर, थर्मोडायनेमिक्स एक बोल रहा है सर थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन, थर्मोडायनेमिक्स कराया तो है भाई शुरुआत में, शायद थर्मोडायनेमिक्स के भी 2-3 क्वेश्चन कराए थे, एक्चुअली मिक्सिंग कर दी गई है, अभी एक एक करके चैप्टर पे चैप्टर चलते जा रहे हैं।
कितना हो जाएगा? 64 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 64 हो जाएगा। उतनी ही परसेंटेज आ रही है, उतना ही परसेंटेज आ रहा है। रेट ऑफ डिफ्यूजन ट्वाइस है तो ऑब्वियस है ट्वाइस होगा, किसी का ट्वाइस है रेट ऑफ डिफ्यूजन, मीथेन का ट्वाइस है किससे? एक्स से, तो ऑब्वियस है सर 64 परसेंटेज आई अपनी, कितना हो जाएगा? 64 is the correct answer, 64 is the correct answer. ऐसे लिखिए, इसको ऐसे बना दीजिए, उसके बाद बेसिक मैथ्स लगाइए, मोलर मास सॉल्व कीजिए, आंसर निकालिए। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अपने पास कांस्टेंट है बी का वैल्यू, जल्दी क्या होगा? The constant B is the measure of, क्या बनेगा वैंडरवाल, वैंडरवाल इक्वेशन में स्टेट ऑफ गैसियस लॉज में किसके बारे में बात कर रहा है? तो बी के बारे में बात करेंगे तो बी किसके बारे में बात करता है? Volume occupied by gaseous molecules, volume occupied by gaseous molecules, very good, volume occupied by gaseous molecules. चलो भाई अगला क्वेश्चन देखो, थोड़ा फास्ट कीजिए इन सब चीजों को। D is the correct answer. क्यों? क्योंकि आपको ही पता है रियल गैस का प्रेशर कम क्यों होता था आइडियल गैस से, बिकॉज आपको ही पता है इंटरमोलिकुलर फोर्सेस एक्शन में आ गई थी। जैसे वॉल्यूम अपने पास कम हो जाता था, वैसे ही यहाँ पे इंटरमोलिकुलर फोर्सेस आने से रियल गैस का प्रेशर आइडियल गैस से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन अपने को मिल गया। अगला देखो, देख लो भाई क्या होगा, हाई प्रेशर पे हम किसको नेग्लेक्ट कर देते थे, इसको नेग्लेक्ट कर देते थे। P plus A by V square किसके इक्वल होगा, P के। हम लोग के साथ Z का इक्वेशन जरूरी नहीं कि आपको Z से ही पूछा जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, C is the correct answer. Answer क्या आ जाएगा, C is the correct answer, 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 C is the correct answer. चलो अब ये सब क्वेश्चन थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी आंसर निकालो, जल्दी जल्दी आंसर निकालो। आंसर क्या आ जाएगा, सी आंसर आ जाएगा। क्यों, क्यों? क्योंकि सर उसका रीजन आपको ही पता चल रहा है कि सी आंसर आने का रीजन क्या है, सी आंसर आने का रीजन क्या होता है। देख लो भाई, जनता लगातार अच्छा कर रही है, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। एक बोल रहा है सर रिवीजन हो रहा है, ये तो अलग ही लेवल पे स्पैमर है, बोल रहा है कि सर ऐसा क्वेश्चन क्लास में क्या रहे भाई, तो क्लास में दो महीने पहले किया है, अभी जो कर रहे हैं बहुत बढ़िया कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। चलो अगला क्वेश्चन करो, थोड़ा फास्ट फास्ट करने की कोशिश करो।
B is the correct answer, B आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि आपको ही पता है रियल गैस जहाँ पे आइडियल गैस बिहेवियर शो करता है, ऑब्वियस है जहाँ real gas ideal gas behaviour show करेगा उसी टेम्परेचर को क्या बोलते थे, बॉयल्स टेम्परेचर। चलो भाई टीबी का फॉर्मूला ये देख लो अपने पास, जिन लोगों को याद करना है, टीसी का formula eight A upon twenty seven R B था, और अगर टीबीटीसी हो गया तो यहाँ पे एक और फॉर्मूला था inversion, inversion is two A upon R B. ये तीन टेम्परेचर याद रखिएगा, ये तीन टेम्परेचर का नंबर याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कीजिए। देख लो यही होगा ना सर सी एच फोर का, सी एच फोर का कितना हो जाएगा, 150 केल्विन पे वो आ जाएगा। कैसे किया तो सर कुछ नहीं, जितना इसका लेना है कैलकुलेट करो। अब कोई बोले सर आपने भाई इसको स्क्वायर रूट हटाएगा, एट आर एट आर से कैंसिल, पाई पाई से cancel, temperature upon molar mass, temperature upon molar mass put करके आंसर निकाल दे भाई, कितना आंसर आएगा, B is the correct answer, B is the correct answer. भाई साहब इसमें फंस गए सब लोग, क्या कर रहे हो यार, जिन लोगों का भी गलत आंसर आया, ये क्वेश्चन तो आसान सा था, इसको तो आसानी से कर सकते थे, आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए था। कोई भी वेलोसिटी होती है वो टेम्परेचर अपॉन मोलर मास पे डिपेंड करती है, चाहे वो एवरेज हो, चाहे आरएमएस हो, चाहे अपने पास क्या हो सर, वी एवरेज हो, वी आरएमएस हो, और चाहे अपने को कौन सा वी मोस्ट प्रोबेबल हो, हमेशा अपना आएगा, ठीक है, हो जाएगा। देखो अगला क्वेश्चन देखना, देख लो, किसी ने भी क्वेश्चन सही से नहीं पढ़ा। जिन लोगों का भी ए आंसर आ रहा है बेटा, इसका मतलब आपको कॉन्सेप्ट आता था। ए जिन लोगों का भी आंसर आ रहा है, इसका मतलब आपको कॉन्सेप्ट आता है। आपने ये वॉल्यूम निकाल दिया, ये क्या है? ये फाइनल वॉल्यूम है। कहां पे सर, किस टेम्परेचर पे? 310 पे। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? Volume of the air that will be expelled, मतलब कितना वॉल्यूम बाहर जाएगा। मान लो एक कंटेनर था, कंटेनर के अंदर हीटिंग करोगे तो इसमें से एयर, इसका वॉल्यूम कितना था? 300 सेंटीमीटर क्यूब था, इसका वॉल्यूम 310 हो गया, इसका वॉल्यूम 310 हो गया, तो भैया कितना बाहर चला गया होगा? 300 में से कितना बाहर चला जाएगा? सर वॉल्यूम एक्सपेल्ड निकालना था ना, वॉल्यूम एक्सपेल्ड निकालना था, तो वॉल्यूम एक्सपेल्ड कितना हो जाएगा? ट्रैप में फंस जा रहे हो तुम लोग। कितना होगा? 10 सेंटीमीटर क्यूब होगा। कितना होगा? 10 सेंटीमीटर क्यूब होगा। यही तो, यही सब तो ट्रैप है कि बोल रहा है अरे सर इजी क्वेश्चन में भी ऐसे ही फंसने वाले, एग्जाम हॉल में यही सब क्वेश्चन, बहुत हाई फाई चीज थोड़ी ना आएगी, पता चलेगा अगले साल। चलो अगला क्वेश्चन देखो।
क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, क्या आ जाएगा? C is the correct answer. कैसे किया? तो सीधी सी बात है, दो गैसेस हैं, एक गैस मान लो ए है, एक गैस क्या है, बी है। लाइटेस्ट गैस कौन सा है? ए है। लाइटेस्ट गैस कौन सा है? ए है। दोनों का इक्वल अमाउंट दिया है तो दोनों का मास क्या मान लोगे? एक्स और एक्स मान लोगे। दोनों का इक्वल अमाउंट दिया है, मास क्या मान लोगे? एक्स और एक्स। इसके नंबर ऑफ मोल्स अलग आ गए, इसके नंबर ऑफ मोल्स अलग आ गए। Sir pressure of lightest gas निकालना है, ये कौन सा लॉ है? चलो एक बार बताना, क्वेश्चन बताना अपने पास, ये क्वेश्चन बताना अपने को क्या मिल रहा है इसमें। Sir pressure of lightest gas कौन सा लॉ है? डाल्टन्स लॉ है, दिख रहा है डाल्टन्स लॉ, निकाल दे भाई, तेरे ऊपर है। क्वेश्चन सोच, आपके सारे टॉपिक, एक एक टॉपिक आपके कवर किए जा रहे हैं। हो सकता है रिवीजन में जिन लोगों को लगता हो भाई एक एक टॉपिक कवर किए जा रहे हैं जितना हो सकता है, ठीक है। चलो थर्मोडायनेमिक्स पे आते हैं।
क्या आंसर आ जाएगा इसका? इसका आंसर क्या आ जाएगा? A is the correct answer. क्यों? क्योंकि देख लो 8 joule work done by the system है, मतलब ये माइनस एट होगा, और 40 joule is supplied to it, मतलब ये क्या होगा? प्लस 40 होगा। तो प्लस 40 और ये मिला के कितना आ जाएगा? Eight, eighty four point nine seven percent, eighty four point nine seven percent क्या हो जाएगा अपने को? ये आंसर आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा, हो जाएगा। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखना, आंसर क्या आ जाएगा इसका? ए आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, कितना आएगा, क्या होगा? Q is not equals to minus W is not true for, किसके लिए ट्रू नहीं है, किसके लिए ट्रू नहीं है? तो भैया Q is equals to अपने को आपको ही पता है, जल्दी करो। आइसोथर्मल में क्या हो जाता है? आइसोथर्मल में डेल्टा यू जीरो हो जाती है। जैसे ही डेल्टा यू जीरो होगा sir Q is equals to minus W हो जाएगा। तो ये तो इसके लिए सही है। एडियाबेटिक में क्या हो जाता है? एडियाबेटिक में आपको ही पता है Q zero हो जाता है, तो ये तो हो गया, यही मेरा not true होगा। साइक्लिक में भी डेल्टा यू क्या हो जाता है? साइक्लिक में भी delta U zero. Sir delta U जैसे ही जीरो हुआ आपको ही पता है B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer हो जाएगा। अरे पोल मिस हो गया कोई बात नहीं, लेकिन ये बहुत इजी से क्वेश्चंस हैं, फटाफट निपटाओ। चलो इस क्वेश्चन को कैलकुलेट करो, थोड़ा कैलकुलेशन में टाइम लगेगा लेकिन हाँ करो कैलकुलेट जल्दी। Not true पूछा था पिछले वाले में, पहले ये करो।
इसका आंसर क्या आएगा? C is the correct answer, C is the correct answer. कैसे? इस रिएक्शन का डेल्टा एनजी कितना आएगा, इस रिएक्शन का डेल्टा एनजी कितना आएगा, डेल्टा एनजी निकालने जाओगे तो कितना आ जाएगा? सब प्रोडक्ट के कितने मोल्स है? गैसियस 12 माइनस 15, तो गैसियस मोल्स कितने आ गए? डेल्टा एनजी की वैल्यू कितनी आ गई? माइनस थ्री। और हम सब जानते हैं कि delta H minus delta U कितना हो जाएगा? Delta N G R T. Put कर दो सर, किलो जूल्स में आंसर चाहिए इसीलिए 1000 से डिवाइड किया है, जूल्स में चाहिए होता तो हम सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देते, आंसर आ जाता। चलो अगला क्वेश्चन करते हैं। हाँ मुझे भी यही लग रहा है, थोड़ा पोल नहीं करते, डायरेक्ट अब इस पे आते हैं, पोल के बिना इसके बात करो, डायरेक्ट कमेंट में आंसर बताओ। अब ये जैसे इस क्वेश्चन का आंसर पोल करने की जरूरत नहीं, आंसर बताओ क्या होगा, in which reaction delta S is positive, जल्दी बताओ। कहां पे डेल्टा एस पॉजिटिव है? यहां नहीं है, यहां अपने पास 3 से 2 आ रहे, ये नहीं है सर, लिक्विड से गैस जा रहे, यही मेरा आंसर हो जाएगा। C is the correct answer, C is the correct answer. चलो बढ़िया, अगला क्वेश्चन देखो, निकालो आंसर, टाइम लो, आंसर निकालो। हाँ वो पोल में थोड़ा ज्यादा टाइम लग रहा है, कोई बात नहीं, इस पे आंसर बताओ।
कितना आंसर आ जाएगा इस केस में? देखो सर डेल्टा एस कैसे निकालोगे, हीट अपॉन टेम्परेचर। टेम्परेचर कितना होगा, बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर बोल रहा है 373 केल्विन, लेकिन हीट कितना लेंगे, हीट अपने को कितना लेंगे, 900 जूल पर ग्राम है भैया, पर ग्राम नहीं लेता ना हीट, क्यों सर? यहाँ देखो ना सब कुछ यूनिट किसमें दिया है, पर मोल में। एक मोल का मास कितना होगा 18, 18 से मल्टीप्लाई करोगे, तुम्हें भी पता है इसका मल्टीप्लीकेशन सर 2 पॉइंट समथिंग आएगा, आंसर क्या आ जाएगा, A is the correct answer, A is the correct answer. A क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर, ए क्या होगा, करेक्ट आंसर। एक बोल रहा सर पहले वाले क्वेश्चन में 298 टेम्परेचर लेना था, भाई 298 लेंगे तो भी उतना ही आसपास आएगा ना यार, थोड़ा फ्लक्चुएट कर जाएगा, कैसी बातें कर रहा है। चलो अगला क्वेश्चन देखना। इस क्वेश्चन में आपको कोई रिएक्शन एक्शन कुछ भी नहीं देखना, बस आप साइन देख लो, डेल्टा एच डेल्टा एस। याद करो हमने पढ़ा था कोई भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होना तो दो चीजें होती है, एनर्जी क्या होनी चाहिए कम, एनर्जी क्या होनी चाहिए कम, और एनर्जी क्या होनी चाहिए कम होनी चाहिए। और अगर हमने बात करें कि सर एंट्रोपी क्या होनी चाहिए ज्यादा, तो सर पहला वाला तो हमेशा ही स्पॉन्टेनियस रहेगा। ये एक ऐसा टर्म है जो हमेशा क्या रहेगा, ऑलवेज नॉन स्पॉन्टेनियस रहेगा। डी ये ऑलवेज नॉन स्पॉन्टेनियस है, हमेशा नॉन स्पॉन्टेनियस ही रहेगा। रीजन आपको पता चल रहा होगा, आप डेल्टा जी के फॉर्मूला में चेक कर लो, इसका डेल्टा जी हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, D is the correct answer, D is the correct answer. निकालो कितना आएगा, गिब्स फ्री एनर्जी चेंज बताना है। 27 डिग्री सेल्सियस पे टेम्परेचर कितना हो गया, 300 केल्विन हो गया। टेम्परेचर कितना हो गया, 300 केल्विन हो गया। टेम्परेचर कितना हो गया, 300 केल्विन हो गया। टेम्परेचर 300 केल्विन। अब इसको फटाफट करो, डेल्टा जी कितना है, माइनस ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड लिख देता हूं, किलो कैलोरी लिखिए। डेल्टा एच की वैल्यू कितनी होगी नहीं पता। टी टेम्परेचर कितना है 300, इसकी वैल्यू कितनी है माइनस सिक्सटी है, तो ये कितना हो गया माइनस छब्बीस हजार is equals to delta H, और ये प्लस कितना हो गया 18,000। डेल्टा एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये माइनस इधर चला जाएगा तो ये माइनस ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और माइनस एटीन थाउजेंड देखोगे तो माइनस फोर्टी फोर थाउजेंड आ जाएगा, माइनस फोर्टी फोर थाउजेंड कैलोरी आ जाएगा। और इसी को लिखना चाहूंगा तो माइनस फोर्टी फोर किलो कैलोरी लिख सकता हूं, इसी को लिखना चाहूंगा तो माइनस फोर्टी फोर किलो कैलोरी लिख दूंगा। आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। ये रिएक्शन थर्मोकेमिस्ट्री, थर्मोकेमिस्ट्री जल्दी, आपका चौथा चैप्टर चल रहा है, जल्दी कीजिए। थर्मोकेमिस्ट्री, इस रिएक्शन को जल्दी निकालो। कितना आंसर आ जाएगा? अब सर देख लो, कैलकुलेशन बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बस आपको मीनिंग पता होना चाहिए कि जब आपसे फॉर्मेशन इंथैल्पी के टर्म में पूछा जा रहा है तो प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करना है। चलो एक बात बताओ, किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना था? चलो जल्दी बताओ, किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना था? किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना होता है? किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना होता है? किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना था बताओ, किसके केस में, किसके केस में रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट करना था?
दो जगह था ना, दो जगह था अपने पास, कंबशन और क्या था, बॉन्ड डिसोसिएशन। याद रखना, कंबशन और बॉन्ड डिसोसिएशन के केस में क्या था, कंबशन और बॉन्ड डिसोसिएशन में अब देख लो कंबशन का एग्जांपल दे दिया गया है, आपको ही पता है enthalpy of formation of carbon monoxide मतलब कौन सा रिएक्शन होगा, आपको ही पता है कौन सा रिएक्शन होगा। इस रिएक्शन की इंथैल्पी निकालनी है, इस रिएक्शन की इंथैल्पी निकालनी है, इस रिएक्शन की इंथैल्पी आप निकाल दोगे, यही इंथैल्पी किसके इक्वल होगी, अगर इस रिएक्शन की इंथैल्पी निकालते हो यही इंथैल्पी किसके इक्वल हो जाएगी, निकालो formation enthalpy of carbon monoxide. Class में कराया हुआ क्वेश्चन है, क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है, जल्दी क्लास में किया हुआ क्वेश्चन। सर इस रिएक्शन की इंथैल्पी निकालनी, कैसे निकालोगे सर? कंबशन इंथैल्पी रिएक्टेंट का दिया है, प्रोडक्ट का दिया है, लेकिन कंबशन इंथैल्पी जब भी लेते हैं हम लोग सर किसका लेंगे, कंबशन इंथैल्पी जब भी लेंगे रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट लेते हैं, कार्ब ऑक्सीजन का नहीं होता कुछ भी, ऑक्सीजन का कंबशन ऑक्सीजन से ही कंबशन होता है, इसलिए उसको हम लोग नहीं लेते। तो ये कितना आ गया, माइनस एक सौ दस, कितना आ जाएगा, minus one hundred ten point five kilo joules. कितना आ जाएगा, B is the correct answer. कितना आ जाएगा, B is the correct answer हो जाएगा। तो बस करता रहे भाई, हो जाएगा, करता रहे। आंसर सोचो, इस क्वेश्चन का आंसर देखो, केमिकल काइनेटिक्स पे आ गए भाई। बस अब इसके बाद एक छोटू सा चैप्टर बचा है, रेडॉक्स रिएक्शन। इसके बाद बस छोटू सा चैप्टर बचा है, रेडॉक्स रिएक्शन। बस यही एक मेजर चैप्टर है, पाँच चैप्टर होने वाले हैं, जल्दी से जल्दी। क्या होगा, 4p plus Q, which of the following statement is true? Rate of S is double than rate of disappearance of Q. Individual rate के रिस्पेक्ट में तो यही लिखोगे ना, rate of P upon 4, rate of Q upon 1, rate of R upon 1, ये लिख दो। अब यहाँ से देख लो कौन कौन सा सही दिख रहा है। Rate of S is 2 times, ठीक है। Rate of disappearance of Q is 1 by four of rate of disappearance of, ये भी सही है। Rate of formation of R is equals to rate of formation of S, R और एस का रेट ऑफ फॉर्मेशन इक्वल है, ये हो गया। तो चूज द करेक्ट ऑप्शन, क्या आंसर आ जाएगा, D is the correct answer, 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 ठीक है, D is the correct answer. For gaseous reaction दिया हुआ है, क्या हो जाएगा? रेट ऑफ रिएक्शन कितना बढ़ेगा? भैया यहाँ पे आप लिखना चाहें तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अब ये चीजें क्लास में बताई जा चुकी हैं, बाकी मैं एक बार फिर से देख लेता हूँ। रेट जो होगा वॉल्यूम के किसके स्क्वायर पे डिपेंड करेगा, मतलब यहाँ वॉल्यूम चेंज करोगे वन बाई फोर ये ऊपर आ जाएगा, और वन बाई फोर और फोर ये वन बाई फोर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन टाइम्स बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा, सिक्सटीन टाइम्स। अगर वॉल्यूम को रिड्यूस करोगे रेट बढ़ेगा। क्यों सर, यहाँ वन बाई फोर करोगे तो वन बाई फोर ऊपर आ गया, यहाँ वन बाई फोर ऊपर आ गया, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। रेट कितने टाइम्स हो जाएगा, रेट कितने टाइम्स हो जाएगा, सिक्सटीन टाइम्स आ जाएगा। रेट कितने टाइम्स आएगा, सिक्सटीन टाइम्स आ जाएगा। चलो एलिमेंट्री रिएक्शन मतलब रेट सीधा सीधा लिख सकते हैं, रेट को सीधा सीधा लिख सकते हैं, प्रेशर ऑफ ए की पावर टू, और एलिमेंट्री रिएक्शन है तो फिर तो आप सीधा सीधा ये लिख सकते हो ना, रेट लॉ एक्सप्रेशन ये लिख सकते हो। बाकी तो आपको पता है, अब थ्री टाइम्स कर रहे इसको, थ्री टाइम्स इसको कर रहे, इसको थ्री टाइम्स कर रहे, सर नाइन इंटू थ्री कितना टाइम्स आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन टाइम्स आ जाएगा। नाइन इंटू थ्री कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन टाइम्स आना शुरू हो जाएगा। पोल भाई कराऊँगा तो बाकी है ना, पोल कराने में दिक्कत क्या है कि फिर टाइम खिंच जा रहा है ना, कुछ लोग पोल कराओ, फिर मैं वेट कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ, कुछ लोग उसमें ही बोल रहे सर कुछ ज्यादा टाइम दो, कुछ कम टाइम दो, देख लो। आपको सर ये चीज अब एलिमेंट्री रिएक्शन एग्जाम हॉल में इतना ही टाइम लगाना पड़ेगा ना कि अच्छा क्वेश्चन पढ़ा, एलिमेंट्री मतलब ये लिखा, ये लिखा, आंसर निकाल दिया। इस क्वेश्चन को पढ़ लो अब। बी को डबल कर रहे हो, बी को डबल कर रहे हो, रेट अपने पास एट टाइम्स हो रहा है, मतलब बी की पावर थ्री होगी, बी की पावर थ्री होगी, हटा दो बी की पावर थ्री के अलावा ऑप्शन।
एक बार क्या करो, बी को कांस्टेंट कर दो, एक बार बी को कांस्टेंट कर दो, एक बार बी को कांस्टेंट कर दो, बी कांस्टेंट कर दिया जाए और यहाँ पे देखा गया इसको हमने डबल किया, यहाँ पे कोई फर्क कितना पड़ रहा है, डबल हो रहा है, मतलब टू की पावर कितनी है, वन है। आंसर क्या आ जाएगा, C is the correct answer, C is the correct answer. बस अब जिन लोगों ने कर रखा उनको इतना भी लिखने देख के ही क्वेश्चंस हो जाएँगे, बिना पेन उठाए ये क्वेश्चंस होने वाले, बिना पेन उठाए ये क्वेश्चंस होने वाले, ठीक है, बिना पेन उठाए ये क्वेश्चंस होने वाले। मैकेनिज्म पे बेस्ड क्वेश्चन, मैकेनिज्म पे बेस्ड क्वेश्चन बता भाई, मैकेनिज्म पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे करेगा? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कौन सा होता है? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है भाई साहब, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगा, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगा NOCl2 और NO का जो रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है वो अपने पास ये स्लोएस्ट स्टेप, जो स्लोएस्ट स्टेप है वही रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है। बट यहाँ पे कौन आ गया? इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट आ गया तो मैं सामने वाले से पहले स्टेप से इक्विलिब्रियम निकाल दूँगा, इक्विलिब्रियम निकाल दूँगा NOCl2, NO और क्या निकाल दूँगा, Cl2, यही करूँगा, यही करने वाला हूँ। यहाँ से मेरे पास NOCl2 का, NOCl2 का अपने को इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ आ जाएगा NO into Cl2, यही आ जाएगा NO into Cl2, ये उठा के रख दूँगा यहाँ पे। Rate is equals to, sir कभी भी इंटरमीडिएट को नहीं रखते, K into के डैश रख देता हूँ, NO का होल स्क्वायर और यहाँ क्या आ जाएगा Cl2, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, A is the correct answer, A is the correct answer, A is the correct answer. देख लो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में the concentration of reactant is decreased from, निकालो जल्दी। हाँ भाई मुझे भी जाना है, मुझे भी पता है दो घंटे हो गए, एक बता रहा है मुझे कि सर दो घंटे हो गए, बताइए जैसे मुझे पता ही नहीं चलेगा। रेट कांस्टेंट निकालना है, पहली बात वन से 0.5 जाना और 0.25 जाना, सर ये कितने हाफ लाइफ का काम होता है, दो हाफ लाइफ का काम होता है। सर टू टी हाफ दिया हुआ है कितना, सर 20 मिनट, तो एक काम करते हैं ना, हाफ लाइफ कितना हो गया, 10 मिनट हो गया। अगर आपका हाफ लाइफ 10 मिनट है तो आपको क्या निकालना है, रेट कांस्टेंट। रेट कांस्टेंट क्या होता है, 0.693 अपॉन हाफ लाइफ होता है फर्स्ट ऑर्डर में, 0.693 अपॉन 10, 0.693 अपॉन 10, ये क्या आ जाएगा सर, 0.0693, 0.0693। आंसर क्या आ जाएगा, डी। आंसर क्या आ जाएगा, डी। आंसर आ जाएगा डी।
निकालो। हाफ लाइफ निकालना नहीं था भाई, उसमें रेट कांस्टेंट निकालना था। तुम जल्दी जल्दी में आंसर टिक कर रहे हो ना, अब तुम अपने आप को जब अभी सेशन एंड होगा तब अपने आप को देखना, एनालाइज करना कि भाई क्या हुआ तुम्हारे साथ। जल्दी जल्दी में इतना ही टाइम मिलेगा, इस क्वेश्चन को भी करने में इतना ही टाइम मिलेगा। 87.5% का मतलब क्या होता है? 100 से 50 जाना, 50 से 25 जाना, 25 से 12.5, यही तो है 87.5% डिकम्पोजिशन, यही तो है 87.5 डिकम्पोजिशन। तो ये हो गया, ये एक हाफ लाइफ हो गया, ये एक हाफ लाइफ हो गया, ये एक हाफ लाइफ हो गया। सर तीन हाफ लाइफ की मीनिंग, तीन हाफ लाइफ का वैल्यू कितना है? 40 मिनट है। तो एक हाफ लाइफ कितना आ जाएगा? Forty by three, sixteen point, uh, forty by three, तो कितना आ जाएगा? Forty by three, thirteen by one by three, इतना मिनट आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा? अगेन डी आंसर आ जाएगा, डी आंसर आ जाएगा। Thirteen minutes, one by three minute मतलब बीस सेकेंड, वन बाई थ्री मतलब बीस सेकेंड हो गया। असर्शन रीजन पकड़ लो भाई। अरे तो ज्यादा क्वेश्चन हो गया तो क्या हो गया? तो ये सोचना मेरी भी तो मेहनत लगी होगी एक एक क्वेश्चन उठा के लाने में, तो खोज के दिखा कहाँ से लेके आए। पहले हो गया तो अलग, कम हो गया तो कम। अरे टीचर का मतलब मेहनत ऐसे ही सर नहीं सर, पचास बोले थे पचास ही करवाइए, ऐसे थोड़ी ना होता है। अभी रिडॉक्स बाकी है, रिडॉक्स में तीन चार ही है, खत्म होने वाला जल्दी। Rate law may not depend on the concentration, obviously ये बात स्टेटमेंट सही है। क्यों? क्योंकि रेट लॉ में हो सकता है रिएक्टेंट कोई मिसिंग हो, लेकिन sir with increase in temperature rate of reaction increases, obvious है। इंक्रीज इन टेम्परेचर करोगे, अगर टेम्परेचर बढ़ाते हो, टेम्परेचर बढ़ाते हो, टेम्परेचर बढ़ाते हो, रेट कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ती है, रेट कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ती है तो रेट भी बढ़ेगा, रेट कांस्टेंट की वैल्यू बढ़ेगी तो रेट भी बढ़ेगा, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। लेकिन इसका और इसका कोई लेना देना नहीं, बोथ रीजन एंड असर्शन दोनों के दोनों सही हैं, लेकिन सर इन दोनों एक दूसरे के करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। सर रेट टेम्परेचर बढ़ाते हो, टेम्परेचर बढ़ाते हो तो ऑब्वियस है ना, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो क्या होगा, के की वैल्यू बढ़ेगी, और के की वैल्यू बढ़ना मतलब रेट बढ़ना, टेम्परेचर बढ़ाओगे के की वैल्यू बढ़ेगी, रेट बढ़ेगी, इसलिए रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करेगा, रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करेगा। आंसर क्या आएगा, बी। गलत हुआ तो सीख लो भाई, एग्जाम हॉल में यही सब क्वेश्चंस मिलेंगे। ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन बताओ क्या होगा, बस अब इसके बाद रेडॉक्स ही शुरू हो रहा है। Order of reaction can be a fractional number, yes sir, तो वन तो होगा ही होगा। करेक्ट ऑप्शन चूज करना है तो वन वाला तो चूज कर ही लो, वन वाला तो ये हटा देना, सी वाला तो हटा ही दो, ठीक है। Order of reaction is experimentally determined, yes sir, two भी होगा, तो टू जहां जहां नहीं है, मतलब टू ये, अच्छा वन एंड टू तो अच्छा। Order of reaction is always equal to sum of the stoichiometric coefficient in the balanced chemical equation. Third नहीं होगा, थर्ड नहीं होगा मतलब जहां जहां थर्ड है, जहां जहां थर्ड है काट दो अपने पास, थर्ड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपको ही पता है बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन नहीं होता है। Order of the reaction is sum of the powers of, sum of the powers of molar concentration, sum of the powers of molar concentration in the respect क्या होगा, यही होगा शायद। तो one two and four, one two and four, B is the correct answer, B is the correct answer, B is the correct answer. निकाल ले भाई, B is the correct answer, B is the correct answer. Assertion reason कीजिए भाई साहब। A bimolecular reaction takes place when two properly oriented reactant molecules come together in a sufficiently energetic collision. देखो बहुत प्यारा, अच्छे अच्छे असर्शन रीजन के क्वेश्चन। एक बोला अनसॉल्व पीडीएफ दे दीजिएगा, भैया ऑब्वियस है ना, क्लास में कर लो, अनसॉल्व पीडीएफ पूरा पीडीएफ आपको मिल जाएगा इस मतलब ऑब्वियस है क्लास का ही पीडीएफ आपको मिलेगा क्लास नोट्स में, लेकिन कोशिश तो करो। सर ये अपने पास क्या होगा, ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन ये एक दूसरे से कोई मतलब कोई लॉजिक ही नहीं बनता एक दूसरे का। तो सर ये दोनों एक दूसरे से अलग अलग ही चलते, तो इनका आंसर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। चलो भाई लास्ट चैप्टर पे आते हैं, सारे चैप्टर्स हो गए, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। In case of peroxide and superoxide oxidation number of oxygen, जल्दी क्या होगा, परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड में कितना होता है ऑक्सीडेशन नंबर ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाता है परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड में कितना हो जाएगा, परऑक्साइड में क्या हो जाता है माइनस वन, और सुपर ऑक्साइड में कितना हो जाएगा माइनस वन बाई टू। तो ये आंसर क्या आ जाएगा, B is the correct answer, B is the correct answer. बहुत डिफिकल्ट था स्टॉक नोटेशन, याद है स्टॉक नोटेशन का क्वेश्चन देख लो अपने, अगर कहीं पूछ देगा स्टॉक नोटेशन पता होना चाहिए ना यार, क्या होगा इसका आंसर, स्टॉक नोटेशन का क्या आंसर आएगा, स्टॉक नोटेशन का क्या आंसर आएगा, स्टॉक नोटेशन का क्या आंसर आएगा भाई, जल्दी बताओ, जल्दी, कितना आ जाएगा, क्या आएगा, स्टॉक नोटेशन का मतलब था क्या कि सर सीधा सीधा जो भी मतलब जो भी फॉर्मूला दिया है उसके बगल में उसका क्या लिख दो, रोमन्स में नंबर लिख दो, और कुछ तो था नहीं। शायद सबको दिख रहा है आयरन यहाँ पे प्लस टू में है, आयरन यहाँ प्लस थ्री में है, कॉपर यहाँ प्लस टू में है, मैग्नीज यहाँ प्लस फोर में है। भैया यही तो लिखना है, बात खत्म हो गई। A is the correct answer. शायद पहला ही ऑप्शन मैच कर रहा है, पहला ही ऑप्शन मैच कर रहा है। ये तो बहुत बहुत फेवरेट क्वेश्चंस में से एक है जो एग्जाम हॉल में पूछा जा सकता है भाई। कौन सा रेडॉक्स रिएक्शन है? Which the following is an example of redox reaction, जहां रिडक्शन हो रहा हो, ऑक्सीडेशन हो रहा हो, जहां रिडक्शन हो रहा हो, जहां ऑक्सीडेशन हो रहा हो, बताओ क्या होगा, कौन सा रेडॉक्स रिएक्शन है? देख लो यहाँ पे जेनॉन पे कितना है, प्लस सिक्स, यहाँ पे भी जेनॉन पे देखोगे तो कितना आ जाएगा, प्लस सिक्स, यहाँ पे जेनॉन पे देखोगे प्लस सिक्स, यहाँ पे भी जेनॉन पे देखोगे प्लस सिक्स, तो ये नहीं होगा रेडॉक्स, ये भी रेडॉक्स नहीं है, ये सिंपल डिस्प्लेसमेंट टाइप चल रहा है। यहाँ पे भी देखोगे, इसके केस में देखो यहाँ प्लस फोर है और यहाँ पे कितना हो गया, प्लस सिक्स हो गया, तो यही रेडॉक्स रिएक्शन होगा, अदरवाइज बाकी सब तो यहाँ पे भी प्लस टू है, यहाँ पे भी देखोगे तो प्लस टू ही होगा। A is the correct answer, A is the correct answer. With the following is an example of redox reaction, ये देख ले, रिएक्शन बैलेंस करनी है, इनडायरेक्ट वे में बैलेंस करना है, इनडायरेक्ट वे में बैलेंसिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है, इनडायरेक्ट वे में बैलेंसिंग का क्वेश्चन दिया हुआ है, शुरू हो जाइए। बैलेंसिंग एक लाइन में आपको सिखाया गया था, एक लाइन में आपको सिखाया गया था, उसको देखिए, उसको देखिए, ऐसे तो अभी कुछ देर पहले ही था ये। तो मोल्स ऑफ CO2 कितना बनेगा, मोल्स ऑफ CO2 कितना बन रहा होगा इन the balance reaction, कितने CO2 बनेंगे, तो CO2 कितने मोल्स हो जाएंगे, 10 मोल्स हो जाएंगे। कितने मोल्स हो जाएंगे, 10 मोल्स हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि सर देख लो इसके 5 होंगे, इसके कितने हो जाएंगे, 10 मोल्स बनेंगे। इन the balance reaction पूछ रहा है CO2 के मोल्स बताओ, CO2 के मोल्स बताओ, तो CO2 के मोल्स कितने बनेंगे, 10 बनेंगे भाई। इसको बैलेंसिंग करोगे तो कितने मोल्स बन रहे हैं, 10 बन रहे हैं।
निकालो। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। बस लास्ट ही क्वेश्चन है अपनी क्लास का, लास्ट ही क्वेश्चन है अपनी क्लास का, जल्दी लास्ट क्वेश्चन है, खत्म करते हैं। छह पंद्रह हो गया, हाँ टाइम सही है, सिक्स फिफ्टीन, मतलब दो, मतलब यही था मेरा कि 120 मिनट, 120, 100, मतलब 25 मिनट में हो जाए डिस्कशन के साथ खत्म। Sir sulphuric acid oxidising agent है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब होता है खुद को रिड्यूस करे और दूसरे को ऑक्सीडाइज करे, खुद को रिड्यूस करे दूसरे को ऑक्सीडाइज करे। यहां देख लो अपने पास कॉपर सल्फेट है, सल्फेट ही रह गया, सल्फेट है, फॉलोइंग डज not show, अच्छा डज not show ना, हाँ तो देख लो सल्फेट है, यहां कितना हो गया प्लस सिक्स, यहां सल्फेट पे कितना हो गया प्लस फोर, तो ऑब्वियस है खुद को रिड्यूस कर रहा है दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा। यहां पे भी प्लस सिक्स और यहां पे भी प्लस सिक्स, यही तो आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा बी। ये सिंपल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। बाकी सब जगह देख लो, ये प्लस सिक्स है, यहां तो चलो प्लस सिक्स रहा, लेकिन ये क्या हो गया प्लस फोर। सर यहां देखो प्लस सिक्स है, ये जीरो है, यहां देख लोगे प्लस फोर हो जाएगा। ये कौन सा रिएक्शन है चलो बताओ, चलो अब जाते जाते ये बता के चले जाओ, ये किस रिएक्शन का एग्जाम्पल है, डिस्प्रपोर्शनेशन या कम प्रोपोर्शनेशन, किस रिएक्शन का एग्जाम्पल है ये वाला, नीचे वाला, डिस्प्रपोर्शनेशन या कम प्रोपोर्शनेशन, बता सकते हो क्या हो जाएगा, किसका एग्जाम्पल होगा ये, किसका एग्जाम्पल होगा ये? कम प्रोपोर्शनेशन का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो भैया ये था हमारा आज का क्वेश्चन डिस्कशन, ठीक है। आज का क्वेश्चन डिस्कशन, जितने भी क्वेश्चंस हुए, सही बताऊं तो मैंने भी काउंट नहीं किए शुरू से लेकर लास्ट तक। मेरा यही टारगेट था कि हाँ 50 से ज्यादा जाए, 50 के आसपास जाए। सारे चैप्टर्स, 6 चैप्टर्स फिजिकल केमिस्ट्री का आधा सिलेबस हो चुका है भाई। अब अपने को आधे सिलेबस में, वो भी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री भी अब मंडे को ऑलमोस्ट फिनिश हो जाएगी। तो भैया चैप्टर्स पे चैप्टर्स खत्म होते जा रहे हैं। आपको ही पता चल रहा है क्वेश्चंस इजी ही आते हैं, लेकिन सर सही टाइम पे सही जगह दिमाग नहीं लगा पाते, इसीलिए दिक्कत आती है। तो भैया सब लोगों से रिक्वेस्ट है, सबसे प्यार से, मतलब बोलते हैं ना एज अ टीचर बोलो, एज अ बड़ा भाई बोलो, जैसे भी हो सकता है, तुमसे बस एक बेसिक चीजों की रिक्वेस्ट है। आपको भी पता चल रहा है क्वेश्चंस इजी भी हो रहे हैं, गलत भी हो रहे हैं, बस ये बता देना कि हाँ भैया तुम्हारे कितने सही कितने गलत होते हैं। ये होता है ना कि भाई मेरे सर इतने पर, परसेंटेज ये चल रहा है, रीजन क्या है गलत होने का, गलत होने का रीजन क्या है ये एनालाइज जरूर कर लेना कि सर मैंने लैक ऑफ रिवीजन था, फॉर्मूलाज याद नहीं थे, या मैंने सोचा ही नहीं, क्या रीजन था वो सब भी बता सकते हो। जैसे भी जो भी अपनी प्रॉब्लम्स हैं बताते जाइए, ट्राई करेंगे कि हाँ अगले रिवीजन क्लास में या अगली जब क्वेश्चन प्रैक्टिस की क्लास होगी तो इसको फिर से थोड़ा और तेजी से एफिशिएंसी बढ़ाई जाएगी। सीधी सी बात है, क्वेश्चन तुम सोचो ना, खुद से सोचो। मैं मतलब मैं ये सोच के आया था कि हाँ बहुत बढ़िया 6 बजे तक खत्म कर लेंगे, 15 मिनट ज्यादा लगा, लेकिन बहुत ही मजेदार लगा, बहुत सारे लोगों ने बहुत ही अच्छा किया, कुछ लोग तो बहुत ही पढ़ के आए थे, जैसे ही क्वेश्चन दे रहा था वैसे ही आंसर्स आ रहे थे, बहुत बढ़िया। जिन लोगों के मिस्टेक्स हैं प्लीज अपनी मिस्टेक्स एनालाइज करो, उसके ऊपर वर्क करो। आज शुरुआत में ही बोला कि सिलेक्शन कैसे होगा, उसके तीन चार रीजंस बताए और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट था कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी से लगे रहिए, सिलेक्शन होगा ही होगा। कंसिस्टेंसी से लगे रहेंगे तो सिलेक्शन होगा, क्वेश्चंस करेंगे एकदम ही होगा। चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्लास करने वाले, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मंडे को मिलेंगे, बहुत ही शानदार चीजें पढ़ने के लिए, छोटी सी चीजें और बची उनको कर लेंगे, उसके बाद अपने को आंसर्स, मतलब होता है ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री मंडे को ऑलमोस्ट फिनिश हो जाएगा, ट्यूसडे को पूरा स्वाहा कर देंगे और फिर नए रास्ते पे नए तरीके से। ओके, तो एक चैप्टर, छह चैप्टर, मतलब हम फिजिकल केमिस्ट्री के बीच में आ गए हैं भाई साहब, ठीक है ना। फिजिकल केमिस्ट्री का बीच का पोर्शन फिनिश हो चुका है, बस छह चैप्टर्स की कहानी और है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में मंडे को, तब तक के लिए बाय बाय।